Hello hello good evening भाई, गुड इवनिंग। क्या हाल चाल है यार? हंसते रहा करो। जब मैं आता हूँ ना यहाँ पे तो मुझे कई बच्चों के चेहरे ऐसे मुरझाए हुए दिखते हैं ना, तो मुझे बड़ा बुरा लगता है। क्या हुआ यार, जिंदगी एक बार है, खुश रहो। कुछ नहीं पता कितने टाइम की जिंदगी है। तो अगर जिंदगी में आए हो तो भैया खुश रहो ना, क्यों दुखी रहते हो? बच्चा कह रहा है सर आपको नहीं पता ना लाइफ में कितनी प्रॉब्लम चल रही है। मैं ये बात कह रहा हूँ कि लाइफ में प्रॉब्लम है, अगर दुखी होके प्रॉब्लम है तो भी वो प्रॉब्लम वैसे ही है, अगर थोड़ा सा उसके अंदर कुछ पॉजिटिव देखोगे तो भी प्रॉब्लम होगी, बट मे बी उसका सोल्यूशन मिल जाए, ठीक है ना। तो सर मैं तो ऑलवेज ये बात करता हूँ, मुझे नहीं पता जिंदगी कितने टाइम की है, बट मुझे इतना पता कि अगर एक जिंदगी है ना तो हम अपनी तरफ से कोशिश ये करें कि उसको बेस्ट बनाएं, ठीक है ना। तो हमेशा हंसते रहा करो, ऐसा नहीं है कि सैड सैड सामने आके बैठ जाते हो। चलो इधर देखो ध्यान से, आज आपको पता है हमारी कस्टम की क्लास नंबर कौन सा रही? कस्टम की क्लास नंबर हमारा सिक्स है, ठीक है जी। पांच क्लास हमारी हो चुकी हैं और आपको मैंने पहले भी कहा था कि पूरे कस्टम में ना तीन चैप्टर ऐसे हैं जो आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन एग्जाम में सौ परसेंट बनेगा ही बनेगा। और उन बच्चों को पता होगा मे बी जिन्होंने पहले अगर एग्जाम दिए होंगे, जिनका पहला अटेम्प्ट है उनकी बात नहीं कर रहा, बट जिन्होंने पहले एग्जाम दिए होंगे ना वो अच्छे से बता पाएंगे ये तीन चैप्टर जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एक्चुअल में। एक तो रिवीजन क्लास नंबर फोर के अंदर हमने किया था, चैप्टर था ड्यूटी ड्रॉबैक का, that is most important क्योंकि उसके अंदर काफी सारी परसेंटेज है, आपके एग्जाम में कंफर्म वहां से क्वेश्चन बन सकता है। सेकंड मैंने कहा था एक हमने लास्ट क्लास में किया बैगेज वाला चैप्टर। अब बैगेज वाले चैप्टर के अंदर लिमिट्स हैं और आप सब जानते हो आपके इंस्टीट्यूट का लिमिट से बहुत गहरा प्यार है। उस केस में रिवीजन क्लास नंबर फाइव जो है वो भी आपकी मोस्ट इंपोर्टेंट है। और आज जो हम क्लास करने जा रहे हैं that is revision class number six, आज हम जो हम कस्टम की करने जा रहे हैं again most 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 important topic है, that is valuation under custom. और जो सीएस प्रोफेशनल वाले बच्चे हैं, चाहे वो न्यू सिलेबस वाले हैं चाहे वो ओल्ड सिलेबस वाले हैं, वो लिख लें, उन्हें में भी पता भी होगा कि एक कंफर्म क्वेश्चन आपका इसके अंदर से बनेगा। प्रोफेशनल के न्यू सिलेबस में दस नंबर में कस्टम है तो दस में से पांच नंबर का एक क्वेश्चन वैल्यूएशन का बनेगा। अब पांच नंबर कहां से बनेंगे? बाकी सारा कस्टम एक तरफ, वैल्यूएशन एक तरफ। और जो बच्चे एग्जीक्यूटिव वाले हैं तो कम से कम ये लगा लो एक या दो क्वेश्चन जो होंगे ना वैल्यूएशन के आपके एग्जाम के अंदर बन जाएंगे, ठीक है। तो दोनों के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब बच्चे को ना बस इस चैप्टर में प्रॉब्लम पता है क्या थी, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं। अब बच्चा क्या करता है इस चैप्टर में ना, जब वो इस चैप्टर को पढ़ेगा उसको प्रैक्टिकल क्वेश्चन तो जब काफी सारे दिखेंगे ना तो वो प्रैक्टिकल क्वेश्चन को रटने की कोशिश करेगा, क्योंकि नॉर्मली मैंने बच्चा क्या देखा है इस चैप्टर में प्रॉब्लम क्या करेगा, आपको मैं आगे रख के दिखाऊंगा जब हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे। बच्चा ये बात अपने माइंड के अंदर बिठा लेगा कि अच्छा अगर एग्जाम में ये पॉइंट आया तो मुझे ये करना है, अगर ये पॉइंट आया तो मुझे ऐसे करना है, अगर ये पॉइंट आएगा तो मुझे ऐसे करना है। सर ऐसे नहीं होता। It means इस चैप्टर में ना आपको कुछ एडजस्टमेंट जो है वो लर्न करके चलनी पड़ेंगी।
मैं लॉजिक हर चीज का दूंगा कि देखो ये लॉजिक है, ये आपको ऐसे करना है, बट अगर आपको एडजस्टमेंट ही याद नहीं होंगी तो एग्जाम में सोच के बोलना, अगर हमारे माइंड में यही नहीं है कि हमें एड बैक क्या करना है तो हम क्या वैल्यू निकालेंगे। एक बच्चा कहता है सर आपने हमें याद आ रहा है कि जब आपने हमें जीएसटी पढ़ाया था ना, तो आपने हमें जीएसटी में जब वैल्यू निकालनी सिखाई थी तो वहां पे भी आपने हमें कुछ एडजस्टमेंट की बात की थी, तो क्या वही सेम एडजस्टमेंट कस्टम के अंदर भी है? नहीं। आपको मैं थोड़ा सा डिफरेंस बता दूं, अगर किसी बच्चे ने जीएसटी रिवाइज कर लिया हो अभी तक, उम्मीद करूंगा सब बच्चे रिवाइज करके बैठे होंगे। याद करो जीएसटी में जो हमारा वैल्यूएशन वाला टॉपिक था वो सेक्शन नंबर 15 के अंदर था, और वहां मैं बोलता था कि 15(1 की वैल्यू निकालोगे ट्रांजैक्शन वैल्यू, उसमें आप 15(2 में 5 एडजस्टमेंट जो होती हैं उसको आप ऐड कर दोगे, और 15(3 में जो आपका प्री सप्लाई डिस्काउंट और पोस्ट सप्लाई डिस्काउंट होता है वो माइनस कर दोगे, उसके बाद जो वैल्यू निकल के आएगी उस वैल्यू पर आप जीएसटी एप्लीकेबल कर दोगे, ठीक है जी। और ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू हम कब मानते थे, जीएसटी के अंदर भी कंडीशन होती थी कि बायर और सेलर रिलेटेड पार्टी ना हो और प्राइस एक सोल कंसीडरेशन हो, और अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं होंगी तो याद करो जीएसटी में 27 से लेके 31 तक आपके जो भी रूल्स होते थे उस रूल्स के बेस पे वैल्यू निकालते थे, वो सारी बातें हमने जीएसटी में की थी। अब अगर मैं कस्टम की बात करता हूं ना, तो कस्टम में है तो कुछ ऐसी बातें, बट जो एडजस्टमेंट आपने जीएसटी में की वही सेम कस्टम में होंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और आप ये समझ सकते हो इसका लॉजिक है, क्योंकि अगर कोई सामान बाहर से इंडिया में आएगा तो ट्रीटमेंट अलग ही करना पड़ेगा, और अगर कोई सामान इंडिया से इंडिया के बीच में बिकेगा उस केस में ट्रीटमेंट क्या होगा, वो सारी बातें जीएसटी की आती है। अब सुनना ध्यान से, यहाँ पे कहना क्या चाह रहा हूँ। अब अगर मैं कस्टम की वैल्यूएशन की बात करूंगा तो पहली बात तो सेक्शन नंबर 14 के अंदर वैल्यू है, ठीक है जी। और दूसरी बात यह है कि रूल नंबर 4 से लेके 9 तक आपके जो भी रूल्स हैं ना वो सारे के सारे वैल्यूएशन के रूल हैं, ठीक है जी। तो मेनली आपके एग्जाम में क्वेश्चन जो बनेगा 99% क्वेश्चन जो बनेगा वो सेक्शन का ही बनेगा, क्योंकि सारी एडजस्टमेंट जो है वो सेक्शन में है। रूल्स के अंदर प्रैक्टिकल क्वेश्चन कभी नहीं बनेगा। हाँ, आपके एग्जाम में ये पूछ सकते हैं एग्जीक्यूटिव के एग्जाम में कि भैया ये वैल्यू निकालनी है, इस वैल्यू के लिए कौन सा रूल नंबर लगेगा वो हमें बता दो। प्रोफेशनल के एग्जाम में क्वेश्चन क्या बनेगा कि वैल्यू निकालने के वैल्यूएशन के चैप्टर में कौन कौन से रूल हैं उसको डिफाइन कर दो, तो थियोरेटिकल क्वेश्चन बनेगा। बट अगर मैं सेक्शन की बात करूंगा प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनेगा, 100% बनेगा एग्जी प्रोफेशनल दोनों के अंदर, बस ये पर ध्यान देना। बट आज हम सारे प्रोविजन की रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। और मेरे दिमाग में ये विचार आया कि आज मैं 2-3 क्वेश्चन आज ही प्रैक्टिस करवा दूंगा, ताकि आपको ये लगे भाई हाँ भाई हमें वैल्यूएशन के प्रैक्टिकल क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं। बाकी काफी सारे क्वेश्चन हमें प्रैक्टिस करने हैं, बट वो मैंने पहले भी कहा था कि जिस दिन मेरी रिवीजन क्लास खत्म हो जाएगी ना, उसके बाद जो टॉपिक होंगे वो सारे के सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के होंगे। स्टार्ट करें, पक्का पक्का माइंड में चीजें क्लियर हो चुकी हैं? बच्चा कह रहा है यस सर। इधर देखो ध्यान से, अब अगर मैं वैल्यूएशन की बात करता हूं, देखो यहाँ पर मैंने दो केस बनाए हैं कि अगर आपको कस्टम में वैल्यू निकालनी है तो उस केस में गवर्नमेंट कहते हैं कि वैल्यू जो होगी ना वो सेक्शन 14 में कैलकुलेट होगी। अब इस सेक्शन 14 के ना दो सब सेक्शन हैं, एक तो सेक्शन 14(1 है और एक सेक्शन 14(2 है।
सबसे पहले हम सेक्शन 14.2 की बात करेंगे, फिर 14.1 पे बात करेंगे, क्योंकि पूरा लेक्चर जो है वो 14.1 पे है, 14.2 में कुछ भी नहीं है। 14.2 ये बात कहता है कि जो तुम्हारी टैरिफ वैल्यू होगी ना, उस वैल्यू को हम वैल्यू मान लेंगे और उस वैल्यू पर कस्टम ड्यूटी एप्लीकेबल कर देंगे। अब एक बच्चा ये सामने बैठा है, बच्चा ये बात कहता है यार ये टैरिफ वैल्यू क्या होती है? टैरिफ वैल्यू का मतलब होता है कि गवर्नमेंट कुछ गुड्स नोटिफाइड करेगी और उस गुड्स के केस में गवर्नमेंट ही वैल्यू क्लासीफाई कर देगी कि भैया इस गुड्स की ना इतनी वैल्यू है, और जो वैल्यू गवर्नमेंट ने फिक्स कर दी, जो वैल्यू डिपार्टमेंट ने फिक्स कर दी है, उसी वैल्यू पर हमें रेट एप्लीकेबल करना पड़ेगा, हमें अपनी तरफ से वैल्यू नहीं निकालनी। तो सिंपल सी बात है, आपके एग्जाम में जब भी क्वेश्चन बनेगा टैरिफ वैल्यू वाला, उसमें वैल्यू डिपार्टमेंट निकाल के देगा, ठीक है जी, बोर्ड आपको निकाल के देगा, और जो वैल्यू वो निकाल के देगा ना, उसी वैल्यू पर रेट एप्लीकेबल करना है, उसके अलावा आपने अपनी कोई वैल्यू नहीं निकालनी। क्यों? सेक्शन 14.2 यही बात बोलता है। देखो सेक्शन 14.2 में क्या लिखा है, value fix by CBIC, CBIC mean central board of indirect tax and custom, मतलब डिपार्टमेंट हमारी वैल्यू निकालेगा for any class of imported goods और एक्सपोर्टेड गुड्स, मतलब किसी भी क्लास इंपोर्टेड गुड्स में कोई भी गुड्स हो सकता है। ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ने पर्टिकुलर ये बोला कि हम ये ये गुड्स यहाँ पे कवर करेंगे। अब गवर्नमेंट ये बात करे कि अगर कोई भी गुड्स तुम इंपोर्ट करोगे ना, उस गुड्स को हम सेक्शन 14.2 में कवर कर सकते हैं। क्योंकि ना कई बच्चों के माइंड में क्या आता है कि सर फॉर एग्जांपल मान लो मैंने फर्नीचर इंपोर्ट किया, मैंने स्टील इंपोर्ट किया, मैंने रेडीमेड गारमेंट्स इंपोर्ट किए, तो उन्हीं केस में 14.2 लगेगा। गवर्नमेंट कहती है नहीं, गवर्नमेंट ये बात कहती है किसी भी टाइप का कोई भी गुड्स इंपोर्ट करोगे ना, उसको हम 14.2 में लेके जा सकते हैं, और अगर वो 14.2 में चला गया तो वैल्यू डिपार्टमेंट फिक्स करेगा, उस वैल्यू पर तुम्हें रेट लगाना पड़ेगा, बस एक बात ध्यान देना। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, value fix by CBIC for any class of imported exported goods, और रेट एप्लीकेबल जो होगा वो उस टैरिफ वैल्यू पे एप्लीकेबल होगा। तो अपना दिमाग मत चलाना, जो टैरिफ वैल्यू दी होगी उसमें एक रेट भी दिया होगा, उस टैरिफ वैल्यू पे रेट एप्लीकेबल कर देना, जो भी तुम्हारी ड्यूटी निकल के आएगी ना वो तुम्हारी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट ड्यूटी होगी। 99% चांस है कभी ये क्वेश्चन बनेगा नहीं, क्योंकि इसमें कुछ भी नहीं है सर, कुछ भी नहीं है। टैरिफ वैल्यू जब मुझे दे दी है, रेट मुझे दिया हुआ है, तो क्या टैरिफ वैल्यू को रेट से मल्टीप्लाई तो कोई भी कर लेगा ना। बट हाँ, आपके एग्जाम में क्वेश्चन ये जरूर बन सकता है एग्जी वालों के एग्जाम में मेनली कि भैया अगर मान लो टैरिफ वैल्यू है, उस वैल्यू पर जो मुझे रेट एप्लीकेबल करना है और जो मेरी ड्यूटी निकल के आएगी, तो हम टैरिफ वैल्यू को ही वैल्यू मान लेंगे। ये बात किस सेक्शन में लिखी है? That is section number 14.2 में लिखी है, ठीक है जी। तो 14.2 में टैरिफ वैल्यू की बात है। अब मैं यहाँ पे आ रहा हूँ 14.1 पे आओ। 14.1 ये बात कहता है, 14.1 ये बात कहता है कि जो भी तुम्हारी ट्रांजैक्शन वैल्यू होगी ना, उस वैल्यू को हम तुम्हारी वैल्यू मान लेंगे और उस वैल्यू पर तुम्हें हमें कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी। अब बच्चा ये बात कहता है सर, मैंने कहा हाँ सर, हमें ये बात याद आ रही है कि जब आपने हमें जीएसटी कराया था ना, तो वहां पे आपने 15.1 में ये बात बोली थी कि हम ट्रांजैक्शन वैल्यू को तुम्हारी वैल्यू मान लेंगे, बट वहां पे दो कंडीशन आपने बोली थी। सर एक कंडीशन तो आपने बोली थी कि बायर और सेलर आपस में रिलेटेड पार्टी ना हो, और दूसरी कंडीशन आपने बोली थी कि प्राइस एक सोल कंसीडरेशन हो, और आपने वहां पे हमें कहा था कि अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड होंगी तब ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू मानना, नहीं तो नहीं मानना। तो क्या सर कस्टम में जो हम ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू मानेंगे तो क्या विदाउट एनी कंडीशन मान लेंगे या यहां पर भी कंडीशन है? सर यहां पर भी कंडीशन है, यहां पर भी कंडीशन है। गवर्नमेंट ये बात कहती है कि अगर ये कंडीशन सेटिस्फाइड होगी ना फिर ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू माना, नहीं तो इस वैल्यू को वैल्यू तुम नहीं मानोगे, फिर तुम वैल्यूएशन रूल्स के पास जाओगे, तुम्हारी वैल्यू जो होगी रूल नंबर 4 से लेकर 9 तक जितने भी रूल्स कस्टम में होंगे ना उसके बेस पे निकाली जाएगी। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, transaction value deemed to be assessable value. हम ट्रांजैक्शन वैल्यू को असेसेबल वैल्यू मान लेंगे if following conditions are satisfied. सबसे पहली कंडीशन याद करो जो आपने जीएसटी के अंदर पढ़ी, सेम कंडीशन यहां पर भी है कि बायर और सेलर रिलेटेड पार्टी ना हो, मतलब जिससे मैंने सामान परचेज किया, परचेज मतलब मैंने इंपोर्ट किया। अब फॉर एग्जांपल मान लो जापान के अंदर एक मिस्टर एक्स हैं और मैं यहाँ पर मिस्टर वाई हूं, तो एक्स और वाई जो हैं अगर हम रिलेटेड पार्टी नहीं है उस केस में ट्रांजैक्शन वैल्यू जो होगी हमारी वैल्यू बनेगी, अदरवाइज नहीं बनेगी। एंड सेकंड कंडीशन क्या है कि प्राइस एक सोल कंसिडरेशन हो। प्राइस एक सोल कंसिडरेशन मींस क्या है कि बदले में जो भी प्राइस मुझे मिलेगा ना उस केस में वहां पे नॉन मॉनेटरी फॉर्म में कुछ ना हो, क्योंकि अगर मनी फॉर्म में भी है, नॉन मनी फॉर्म में भी है, इन काइंड फॉर्म के अंदर भी है, तो उसकी मुझे वैल्यू निकालनी पड़ेगी, उसके लिए फिर मुझे रूल्स के पास जाना पड़ेगा। तो गवर्नमेंट ये बात कह रही पहली condition buyer seller related party ना हो, और दूसरी कंडीशन जो है प्राइस एक सोल कंसिडरेशन हो। तीसरी कंडीशन यहां पे ये है subject to other condition as may be specified in rule, और एक रूल नंबर 3(2 है उसमें चार कंडीशन छोटी-छोटी और दी हुई है जो हमारे नॉर्मली किसी काम की नहीं है। बस मेनली बात ये ध्यान रखनी है कि दो कंडीशन तो ये वाली है, चार कंडीशन वो वाली है। अप्रोक्सीमेट अगर मैं छह कंडीशन सेटिस्फाइड करूंगा फिर ट्रांजैक्शन वैल्यू को वैल्यू मानूंगा। बच्चा कहता है सर क्या ये इस, इस कंडीशन हमारे मॉड्यूल में नहीं दी हुई, एक्जी वालों के मॉड्यूल में नहीं दी हुई, प्रोफेशनल वालों के मॉड्यूल में दी है, तो जो मैंने प्रोफेशनल के अलग से दो सेशन डालने हैं उसके अंदर मैं कंडीशन बता दूंगा। और मैं भी उन बच्चों को पता भी होगा जिसके अंदर कुछ कंडीशन इस तरह की हैं कि आप सेल पे कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाओगे, ठीक है जी। और एक दोबारा कंडीशन फिर यहाँ पे है कि प्राइस एक सोल कंसीडरेशन होना चाहिए, ये कंडीशन वहां पे दोबारा लिखी हुई है। तो बस मेनली ये बात ध्यान देना कि दो कंडीशन तो हमें ये सेटिस्फाइड करनी है 14(1 में ही जो लिखी है, और एक रूल 3(2 है उसमें चार कंडीशन फर्दर और लिखी है। तो अगर मैं छह कंडीशन सेटिस्फाइड कर दूंगा फिर ट्रांजैक्शन वैल्यू मेरी वैल्यू बन जाएगी, अदरवाइज वो वैल्यू मेरी वैल्यू नहीं बनेगी।
बात समझ में आ रही है? पक्का पक्का। तो देखो मैंने क्या लिखा है, if all the above condition are satisfied then value of imported goods shall be transaction value. ठीक है जी, तो वो हमारी क्या बन जाएगी, असेसेबल वैल्यू बन जाएगी। फिर उसमें हम एडजस्टमेंट किसकी करेंगे, एक रूल 10 है, उस रूल 10 की एडजस्टमेंट हमें करनी पड़ेगी और उस 10 की एडजस्टमेंट करने के बाद फिर जो वैल्यू हमारी निकल के आएगी ना, उस वैल्यू पर हम कस्टम ड्यूटी एप्लीकेबल करेंगे। बच्चा ये बात कहता है यार मेरे को ना ये पॉइंट ही समझ में नहीं आ रहा, मेरे को ना थोड़ा कंफ्यूजन हो रही है जीएसटी और कस्टम में। इधर देखना ध्यान से, पहली बात तो जीएसटी अपने माइंड से निकाल दो। ये अगर इंडिया की बेसलाइन है, बहुत ध्यान सुना सर, ये अगर इंडिया की बेसलाइन है, यहां से अगर कोई सामान इंडिया में आ रहा है, तो अगर यहां से कोई सामान इंडिया में आ रहा है तो इस वैल्यू पर हमें कस्टम ड्यूटी देनी है। तो जिस वैल्यू पर हमें कस्टम ड्यूटी देनी है वो वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जाएगी, वो वैल्यू हम निकालना सीख रहे हैं। अब जब ये सामान इंडिया में आ जाएगा फिर इंडिया में सप्लाई करेंगे, या तो वो सप्लाई इंट्रा स्टेट होगी या वो सप्लाई इंटर स्टेट होगी। अब अगर वो सप्लाई इंट्रा स्टेट है या इंटर स्टेट है, उस केस में वैल्यू कैसे निकालेंगे, वो सारी बातें आपने जीएसटी में की। तो जीएसटी को कंफ्यूज मत करो सर, मैं सिर्फ यहां पे जीएसटी को क्यों लेके आ रहा हूं, क्योंकि जो बातें नॉर्मली आपने वहां पे पढ़ी हैं ऑलमोस्ट वही सेम बातें यहां पे भी कुछ देखने को मिलेंगी। बट वहां पे आपने सीखा कि 15-1 में 15-2 ऐड कर दो, 15-3 माइनस कर दो, जीएसटी की वैल्यू आ जाएगी। बट यहां पे गवर्नमेंट ये बात नहीं कह रही, यहां पे गवर्नमेंट ये बात कह रही है विवेक कि सेक्शन 14-1 में जो तेरी वैल्यू आएगी ना, उस वैल्यू में तुझे एडजस्टमेंट करनी है रूल नंबर 10 की। मैं सेक्शन नंबर 10 की नहीं कह रहा, मैं रूल नंबर 10 की कह रहा हूं। अब उस रूल 10 में दो सब रूल हैं, एक तो 10-1 और एक 10-2। और कमाल की बात, इन दोनों को हमें ऐड करना है, इन दोनों को हमें ऐड करना है। मतलब क्या निकल के आ रहा है कि 14-1 में 14-1 की वैल्यू में रूल 10-1 ऐड करूंगा, रूल 10-2 ऐड करूंगा, फिर इन दोनों को ऐड करने के बाद फिर जो मेरी वैल्यू निकल के आएगी ना, उस वैल्यू पर मुझे कस्टम ड्यूटी लगानी है। बच्चा कहता है अच्छा, मतलब कि जो जीएसटी में हमने पढ़ा उसमें 15-1 में जो हम 15-2 ऐड करते थे और 15-3 माइनस करते थे, उसके बाद मेरी वैल्यू निकल के आती थी, और ये तीनों ही हमारे सेक्शन थे। मैंने कहा यस। बट अगर मैं कस्टम की बात करूंगा तो कस्टम में सेक्शन 14-1 में, दोबारा बोल रहा हूं सर क्योंकि आप गलत करके आओगे एग्जाम में, ऑप्शन में सेक्शन दिया होगा, रूल भी दिया होगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे वहां पे। तो कस्टम ये बात कहता है कि सेक्शन 14-1 में आप ऐड करोगे रूल 10-1 और ऐड करोगे रूल नंबर 10-2, उसके बाद जो तुम्हारी वैल्यू निकल के आएगी उस वैल्यू पर कस्टम ड्यूटी लगा देना। ये आपका सेक्शन है और ये आपके दोनों रूल्स हैं, बस ये बात ध्यान देना। तो ये आपका जीएसटी और कस्टम के अंदर फर्क है सर। तो अभी हम कस्टम कर रहे हैं, अभी हम कस्टम कर रहे हैं, मुझे फटाफट से बोल दो अगर मुझे कस्टम वाले केस में वैल्यू निकालनी है तो किस सेक्शन के अंदर होगी, सेक्शन नंबर 14 के अंदर होगी। रूल हमारे क्या होंगे, 4 से लेके 9 तक होंगे। अगर मेरी वैल्यू सेक्शन में कैलकुलेट नहीं होगी फिर मुझे रूल्स के पास जाना पड़ेगा। जब मैं सेक्शन 14 के पास गया तो मैंने सेक्शन 14 से पूछा, मैंने कहा सेक्शन 14, उसने कहा हाँ यार, मैंने कहा मैंने ना एक सामान इंपोर्ट किया है या मैंने एक सामान एक्सपोर्ट किया है, उस केस में मुझे वैल्यू निकालनी है तो मैं कैसे निकालूं। उसने कहा पहले तू ऐसा कर, तू 14(2 के पास जा।
अगर तेरा गुड्स 14.2 में कवर है तो उस केस में जो भी गवर्नमेंट तेरे वाले केस में टैरिफ वैल्यू फिक्स करेगी ना, उस वैल्यू पर तू रेट एप्लीकेबल कर दियो, तेरी कस्टम ड्यूटी निकल के आ जाएगी। मैं 14.2 के पास गया, 14.2 ने बोला भाई तेरा गुड्स जो है 14.2 में नहीं आता तो 14.1 के पास जा। अब जब मैं दोबारा 14.1 के पास आया तो मैंने 14.1 से बोला कि मेरा गुड्स जो है ना 14.2 में कवर नहीं है तो मेरी वैल्यू निकाल दो। अब 14.1 मुझे कह रहा है विवेक कि जो तेरी ट्रांजैक्शन वैल्यू है, ट्रांजैक्शन वैल्यू मींस क्या होता है, याद करो प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल। ट्रांजैक्शन वैल्यू मींस क्या होता है, प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल। जो तेरी ट्रांजैक्शन वैल्यू है ना, उस वैल्यू को ही हम तेरी असेसेबल वैल्यू मान लेंगे अगर टोटल एक तरह की छह कंडीशन सेटिस्फाइड होती। सबसे पहली कंडीशन, जिससे तूने सामान इंपोर्ट किया वो तेरा रिलेटेड पार्टी ना हो। दूसरी कंडीशन, जो भी ये प्राइस फिक्स हुआ है ये सोल कंसीडरेशन हो। और तीसरी कंडीशन में चार कंडीशन है कि एक रूल 3-2 है, उसमें चार कंडीशन और हैं, अगर वो चारों कंडीशन भी सेटिस्फाइड होंगी तो जो तेरी ट्रांजैक्शन वैल्यू होगी ना उस वैल्यू को वैल्यू मान ली। अब जब मैंने सेक्शन 14.1 से बोला कि 14.1 कि जो मेरी ट्रांजैक्शन वैल्यू है उस वैल्यू पर मुझे कस्टम ड्यूटी देनी है, गवर्नमेंट ने कहा हमने ये कब बोला, गवर्नमेंट ने कहा हमने ये बोला है कि ट्रांजैक्शन वैल्यू ही तेरी वैल्यू बन जाएगी, अब इस वैल्यू में भी ना तुझे कुछ एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। मैंने कहा इस वैल्यू में कौन सी एडजस्टमेंट करनी है, उसने कहा रूल के पास जाओ। अब एक रूल 10-1 है, रूल 10-2 है, उन दोनों में जो एडजस्टमेंट होंगी उन दोनों को एडजस्टमेंट करने के बाद फिर जो तेरी वैल्यू आएगी ना उस पर तो हमें कस्टम ड्यूटी पे कर दियो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मेनली अब हमें बस ये समझना है कि 14-1 की वैल्यू तो मुझे दी होगी, अब 14-1 के बाद रूल नंबर 10-1 और 10-2 की एडजस्टमेंट मेरी कौन सी है मुझे अब यहाँ पे वो देखनी है। इधर देखो ध्यान से, अब यहाँ पे आपका रूल नंबर 10 है, इसकी नोटिंग क्लास के बाद जरूर कर लेना, ठीक है, इसकी नोटिंग जरूर कर लेना क्योंकि जो मैंने डायग्राम बनाए हैं ये डायग्राम आपके एग्जाम से पहले रिवीजन के बहुत काम आएंगे सर। बिलीफ में अगर आप मॉड्यूल से कस्टम छानने बैठ जाओगे ना, आपको ये लगेगा कि भैया ये चल क्या रहा है, ठीक है जी। और अगर यहां से डायग्राम बना लोगे उसके बाद क्वेश्चन कोई भी सोल्व करोगे ना, आपको ये लगेगा यार कितना बढ़िया डायग्राम है। बट अभी नहीं, पहले एक बार समझ लो, जब क्लास खत्म हो जाएगी दोबारा से पीछे करके नोटिंग कर लेना। जैसे ही नोटिंग करोगे तो होगा क्या, दोबारा से एक बार रिवीजन भी हो जाएगी। इधर देखो ध्यान से कहना क्या चाह रहा हूं। अब यहां पे रूल 10 के ना देखो मैंने दो केस बनाए हैं, एक तो रूल नंबर 10-1 और एक रूल नंबर 10-2। 10-1 में गवर्नमेंट करियर एडजस्टमेंट कौन कौन सी करनी है, सबसे पहला है commission and brokerage except buying commission. It means government ये बात कहते हैं कि अगर कोई कमीशन है ना उस कमीशन को तुम एड बैक कर दोगे, बट अगर वो बाइंग कमीशन है वो कमीशन ऐड नहीं होगा। तो सबसे पहली बात हमें ऐड क्या करना है, कमीशन और ब्रोकरेज ऐड करनी है। क्या सारे कमीशन हमें ऐड करनी है या बाइंग कमीशन छोड़कर? बाइंग कमीशन छोड़कर। एक बच्चा कहता है सर अगर बाइंग कमीशन को हम बाहर निकाल देंगे फिर कमीशन बचा कौन सा, सेलिंग कमीशन। It means अगर हमें क्वेश्चन में सेलिंग कमीशन दी है फिर तो हम ऐड करेंगे, अगर क्वेश्चन में बाइंग कमीशन दिए तो हमारे किसी काम का नहीं है, उसको इग्नोर करके चलोगे। उसके बाद फिर हमें ऐड करना है कॉस्ट ऑफ कंटेनर।
अगर कंटेनर कोई है, ऑब्वियस सी बात है सर, एक बात मैंने सोच के बोला, अगर मैंने कोई सामान आपको भेजा तो वो किसी कंटेनर के अंदर भेजा होगा, उस कंटेनर की भी एक वैल्यू होगी। अगर मैं मार्केट के अंदर बेचूँगा तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, उस कंटेनर की वैल्यू को ना तुम अपनी वैल्यू में ऐड करोगे। बट हाँ, अगर वो कंटेनर ड्यूरेबल है या रिटर्नेबल है तो उस केस में आपकी वैल्यू में ऐड नहीं होगा। ऑब्वियस सी बात है, जैसे मान लो मेरे इंपोर्टर ने बोला विवेक कि हम तुझे ना रिमोट भेज रहे हैं और रिमोट एक कंटेनर के अंदर भेज रहे हैं, आपने रिमोट निकाल के कंटेनर वापस कर दियो। अब अगर आपने रिमोट निकाल के कंटेनर वापस कर दिया तो मैंने कंटेनर ही वापस कर दिया, तो मेरी वैल्यू में ये वैल्यू हम क्यों ऐड करेंगे? सिंपल सी बात है ना सर। हाँ, अगर वो कंटेनर मेरे पास ही रहता फिर तो उसकी वैल्यू में वैल्यू ऐड करनी पड़ती, बट जब मैंने कंटेनर ही वापस कर दिया तो गवर्नमेंट कहती है उस केस में तुम्हारी वैल्यू में ना हम उस कंटेनर की कॉस्ट ऐड नहीं करेंगे। तो देखो यहाँ पे पहला कमीशन ब्रोकरेज ऐड करेंगे, दूसरा कॉस्ट ऑफ कंटेनर ऐड करेंगे, बट हम ऐड नहीं करेंगे अगर वो ड्यूरेबल है और रिटर्नेबल है। बच्चा कहता है सर अगर मान लो क्वेश्चन साइलेंट हो, अगर कुछ भी ना लिखा हो, रिटर्नेबल है, ड्यूरेबल है, कुछ भी ना लिखा हो, सिर्फ लिखा हो कॉस्ट ऑफ कंटेनर दिया हो, तो क्या हम ऐड करेंगे? आंसर इज यस, ऐड करोगे। मतलब जब तक वो स्पेसिफिकली नहीं बताएगा कि ये रिटर्नेबल है, जब तक वो स्पेसिफिकली नहीं बताएगा ड्यूरेबल है, उस केस में आपको हर केस में ऐड करना है। बट अगर वो स्पेसिफिकली बता रहा है उस केस में आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना, बस ये पर ध्यान दो। उसके बाद देखो जी, फिर कॉस्ट ऑफ पैकिंग, आपकी जो पैकिंग कॉस्ट है वो भी आप यहाँ एड बैक करके चलोगे। रॉयल्टी एंड लाइसेंस फीस ये भी आपको एड बैक करनी है। उसके बाद cost of designing and development work, ठीक है, डिजाइनिंग की जो कॉस्ट है, डेवलपमेंट वर्क की जो कॉस्ट है, आपको वो भी एड बैक करनी है। और other payment paid by buyer as a condition of sale, मतलब ऐसी कोई भी पेमेंट, ऐसी कोई भी पेमेंट जो बायर ने पे किया, ऑब्वियस सी बात है, याद करो आपको मैंने वहाँ पर भी कहा था जीएसटी के अंदर कि ऐसी कोई पेमेंट, ऐसी कोई पेमेंट जो बायर ने पे कर दी सेलर के बिहाफ पर, अब अगर ऐसी कोई पेमेंट बायर ने पे कर दी सेलर के बिहाफ पर, उस टाइम जीएसटी के टाइम पर हम एड बैक करते हैं, वही सेम बात यहाँ पर भी है। तो गवर्नमेंट कह रही है ऐसी पेमेंट जो बायर ने पे की है as a condition of sale, उसको आप एड बैक करोगे, एक्सेप्ट क्या एड बैक नहीं करोगे, इंटरेस्ट और फाइनेंशियल चार्जेस आप ये एड बैक नहीं करोगे। तो मुझे फटाफट से पहले तो ये बोलो टेन वन में हमें कौन कौन सी बातें एड बैक करनी है। अ, सर टेन वन में मेरे को चैट बॉक्स में लिख के बताओ सर, यहाँ पे जगराता नहीं चल रहा कि आज मैया का जगराता, आज मैया का जगराता, ओ दर्शन पाएँगे, आएगी शेरों वाली माता। यहाँ पे कोई जगराता नहीं चल रहा, कोई सत्संग नहीं चल रहा, बच्चा आके बैठ जाता है, मंत्र मुग्ध हो जाता है, बच्चा कह रहा हा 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 हा, सत्संग चल रहा है सर, सत्संग चल रहा है। मुझे फटाफट से बताओ जी टेन वन में कौन सी एडजस्टमेंट हो चुकी है। टेन वन में सबसे पहला commission and brokerage, commission brokerage सारे या कुछ कमीशन बाहर निकाल दिया, बाहर निकाल दिया, कौन सा कमीशन बाहर निकाल दिया, बाइंग कमीशन बाहर निकाल दिया। सेकंड फिर गवर्नमेंट ने क्या बोला जी, cost of container but durable है, रिटर्नेबल है तो एड बैक नहीं करने। तीसरा गवर्नमेंट ने बोला cost of packing add back करोगे।
फोर्थ गवर्नमेंट ने बोला रॉयल्टी और लाइसेंस फीस अगर दी है वो एड बैक कर दोगे। फिफ्थ गवर्नमेंट ने बोला डिजाइनिंग कॉस्ट, डेवलपमेंट कॉस्ट वो एड बैक कर दोगे। एंड लास्ट गवर्नमेंट ने बोला ऐसी कोई पेमेंट जो बायर ने पे की है वो एड बैक कर दोगे, बट इंटरेस्ट और फाइनेंशियल चार्जेस होंगे वो तुम एड बैक नहीं करोगे। ये एडजस्टमेंट आपकी टेन वन की है। अब जो भी आपका प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल था जो फोर्टीन वन में था, उस फोर्टीन वन में सबसे पहले आपने एडजस्टमेंट की टेन वन की। उस फोर्टीन वन में आपने एडजस्टमेंट किसकी की? टेन वन की एडजस्टमेंट की। अब इस टेन वन की एडजस्टमेंट करने के बाद ना अब आपकी एडजस्टमेंट आएंगी टेन टू की। इस टेन वन की एडजस्टमेंट करने के बाद अब आपकी एडजस्टमेंट आएंगी टेन टू की। अच्छा, अब सुना ध्यान से, अब टेन टू में ना कई सारे बच्चों को बहुत प्रॉब्लम आती है और ये टेन टू में काफी मेजर चेंजेस आए थे आज से अप्रोक्सीमेट एक डेढ़ साल पहले। और इवन चेंजेस नहीं, इन्होंने पूरा रेल रूल नंबर टेन टू नया ही इंसर्ट कर दिया था। और जब ये नया रूल नंबर टेन टू इंसर्ट किया तो उसके बाद से जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनते हैं ना, नॉर्मली बच्चा गलत ही करके आता है। अब सुना ध्यान से, कहना क्या चाह रहा हूं, पहली बात तो ये समझो कि जो ये हम कलाकारी कर रहे हैं, जो ये हम समझ रहे हैं, उसके अंदर हम कर क्या रहे हैं सर? उसके अंदर हम ये कर रहे हैं कि ये अगर हमारी इंडिया की बेसलाइन है, यहां पे एक्सपोर्टर की प्रीमाइस है जो वो सामान भेज रहा है, यहां पे फॉरेन पोर्ट है और यहां पे हमारा पोर्ट है, और यहां पे कौन है, मान लो यहां पे इंपोर्टर है जिसने वो सामान मंगाया है। अब यहां से वो यहां सामान जाएगा, यहां से वो यहां सामान आएगा, ठीक है, और यहां से वो सामान घर जाएगा। ये सारी बातें हमने की। तो टेन वन की एडजस्टमेंट क्या होंगी वो सारी की सारी हमने देख ली। अब मेन मुद्दा आता है टेन टू। अब मैं या तो आपको बेयर लॉ दिखाऊं जो प्योर बेयर लॉ है, जो लीगल लैंग्वेज है, या तो पहले वो पढ़ें, या डायरेक्टली ही सिंपल लैंग्वेज दिखा दूं ताकि काम ही खत्म हो जाए। मेरा दिल तो पहले बेयर लॉ दिखाने का है, आपका दिल क्या है मुझे नहीं पता। बच्चा कह रहा सर फिर हमारा दिल भी वही है। आओ जी इधर देखो ध्यान से, आपको मैं यहाँ पे दिखाता हूँ एक्चुअल बेयर लॉ जो है, ये देखो आपका रूल नंबर टेन टू जो है ना सर, ये देखो जी rule number ten two substituted by new sub rule. It means जो इन्होंने रूल नंबर टेन टू इंसर्ट किया ना वो बिल्कुल नया किया, पहले कुछ अलग था अब कुछ अलग है। बहुत ध्यान से पढ़ना, बहुत ही ज्यादा ध्यान से पढ़ना, क्योंकि आप गलती करने वाले हो दो मिनट के अंदर अंदर। बच्चा कह रहा है ऐसे कैसे गलती करेंगे, मैंने बोल दिया ना दो मिनट के अंदर गलती करोगे आप, अगर आप ध्यान से नहीं पढ़ोगे आप दो मिनट के अंदर गलती करोगे। एक बार पढ़ते हैं क्या लिखा है। The new rule ten two provide that for the purpose of sub section fourteen one, मतलब फोर्टीन वन में हमें टेन टू की एडजस्टमेंट करनी है, तो गवर्नमेंट कह रही है these rules the value of imported goods shall be value of such goods and shall include. मतलब जो तुम्हारी वैल्यू फोर्टीन वन की है उसमें तुम इंक्लूड करोगे क्या, सबसे पहला यहां पे बहुत ध्यान से पढ़ना जी, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मेरे पीछे पीछे बोलते रहो, cost of transportation, Cost of loading, cost of unloading and handling charges associated with the delivery of the imported goods to the place of importation. एक बार दोबारा बोलो सर, मैं आपको बार-बार कह रहा हूं वैल्यूएशन का चैप्टर आसान है बट उसे आसान बनाना पड़ता है, नहीं तो एक ही काम होगा सर, मेरी पूरी रिवीजन क्लास ना, पूरी क्लास मेरी वेस्ट जीरो बटा जीरो बन जाएगी अगर आपने क्लास में ध्यान नहीं दिया, और बिना बात के जो हमारा एक डेढ़ घंटा लगना है वो सारा वेस्ट हो जाएगा। और मुझे जल्दबाजी कोई भी नहीं है सर, मैं समझाऊंगा आराम से, बट मैं आपको ये बोलना चाहता हूं कि मेरे पीछे बोलो क्योंकि पॉइंट बिल्कुल नहीं है। टेन टू की पहली एडजस्टमेंट क्या है, हमें क्या ऐड करना है फोर्टीन वन में, हमें क्या ऐड करना है, transportation cost, loading cost, unloading cost और हैंडलिंग चार्जेस। उसने क्या बोला, associated with the delivery of the imported goods to the place of importation. मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है जो बच्चे मेरे सामने बैठे हैं, ये चारों खर्चे हमें ऐड करने हैं, ये चारों खर्चे हमें ऐड करने हैं, ये चारों खर्चे कहां तक के ऐड करने हैं? बच्चा कह रहा है कहां तक के ऐड करने हैं, मतलब मेरा क्वेश्चन सुनना ध्यान से, ये आपके इंडिया की बेसलाइन है, ये आपके एक्सपोर्टर की प्रीमाइस है, ये आपका फॉरेन पोर्ट है, यहां पर ये आपका पानी है, यहां से आपका वेसल जा रहा है, यहां से आपका वेसल जा रहा है और ये आपका पोर्ट पे सामान आ गया, तो ये आपका फॉरेन पोर्ट है, ये आपका इंडियन पोर्ट है और ये आपकी एक्सपोर्टर की प्रीमाइसिस है। उसके बाद यहां से सामान इसमें लोड किया होगा और यहां से सामान फिर आपने अनलोड कर दिया होगा, यहां लोडिंग चार्जेस होंगे, यहां पे अनलोडिंग चार्जेस होंगे, और जब यहां से यहां सामान गया होगा तो बीच में ट्रांसपोर्टेशन और यहां पे इंश्योरेंस भी आई होगी, और जब यहां से यहां सामान गया होगा तो बीच में ट्रांसपोर्टेशन भी होगी, बीच में इंश्योरेंस भी होगी। मेरा पूरी क्लास से क्वेश्चन है, जो टेन टू है, टेन टू है, एक चांस और दे रहा हूं, टेन टू का दोबारा से पहला पॉइंट पढ़ना। सर ये मजाक मत समझो कि आपको लग रहा है कि क्या सर पागलों की तरह पढ़वाई जा रहे हैं, एक बार दोबारा पढ़ो क्योंकि आप गलती करने वाले हो बहुत बड़ी। The cost of transportation, loading charges, unloading charges, handling charges associated with the delivery to the imported goods to the place of importation. मेरा पूरी फैमिली से बस ये क्वेश्चन है कि जो ये चार खर्चे ऐड करवा रहे हैं, बहुत ध्यान सुना, जो ये चार खर्चे ऐड करवा रहे हैं वो चार खर्चे कौन से हैं? वो चार खर्चे सोच के बताना सर, ये जो चार खर्चे ऐड करवा रहे हैं वो चार खर्चे कौन से हैं? वो चार खर्चे इसके बीच में हैं, इसके बीच में जो खर्चे होंगे वो ऐड करने हैं, इसके बीच में जो खर्चे होंगे वो ऐड करने हैं, या जो एक्सपोर्टर की प्रीमाइस से लेकर यहां आने तक के जितने खर्चे होंगे वो सारे ऐड करने हैं।
मेरा क्वेश्चन दोबारा सुनना, मेरा क्वेश्चन क्या है कि एक्सपोर्टर की प्रीमाइस मान लो ये है, ये फॉरेन पोर्ट है, ये इंडियन पोर्ट है, ये इंपोर्टर है। तो गवर्नमेंट ये बात कह रही है इंपोर्टर तेरे हाथ में ना वैल्यू निकालेंगे ना तो फोर्टीन वन की वैल्यू निकल गई, हम एडजस्टमेंट करेंगे टेन टू की, हम ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ऐड करेंगे, लोडिंग खर्चे ऐड करेंगे, अनलोडिंग खर्चे ऐड करेंगे, हैंडलिंग खर्चे ऐड करेंगे। अब मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि जो ये खर्चे गवर्नमेंट ऐड करने की बात कर रही है वो यहां से लेके यहां तक है, यहां से लेके यहां तक है, या यहां से लेके वहां तक जितने भी बीच में ट्रांसपोर्टेशन होंगी, जितने भी इंश्योरेंस होंगे, जितने भी हैंडलिंग चार्जेस होंगे, वो सारे के सारे ऐड होंगे। अब अगर आप रूल टेन टू को ध्यान से पढ़ो तो आपने ध्यान से अगर पढ़ा है सर, उसने क्या बोला कि ये चारों खर्चे to the place of importation जो होंगे ना हम ऐड करके चलेंगे। मतलब कहना पता क्या चाह रहा हूं, कहना सर मैं ये चाह रहा हूं कि जब आप यहां पे टेन टू की एडजस्टमेंट करोगे तो ये ट्रांसपोर्टेशन भी ऐड होगी, ये इंश्योरेंस भी ऐड होगा, ये लोडिंग खर्चे भी ऐड होंगे, और अगर कोई हैंडलिंग चार्जेस हैं वो भी आप ऐड होंगे, ये ट्रांसपोर्टेशन भी ऐड होगी और ये इंश्योरेंस भी ऐड होगी। फिर यहां पर, यहां पर जो वैल्यू निकल के आएगी ना, उस वैल्यू पर हम कहीं जीएसटी की, सॉरी कस्टम ड्यूटी की बात करेंगे। एक बच्चा ये बात कहता है सर, मैंने कहा, कहता सर आपको मेरे को लगता है कि आपने दूसरी क्लास ध्यान नहीं आ रही। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? कहता सर आपने हमें कहा था कि जो भी आपकी वैल्यू निकल के आती है, सीआई वैल्यू निकल के आती है, उसमें आप अनलोडिंग खर्चे ऐड नहीं करते। उसमें आपने हमें कहा था कि अनलोडिंग खर्चे ऐड नहीं करते, पहले एक जमाने में होते थे, अब ऐड नहीं करते। और अब आप यहां पे कह रहे हो कि अनलोडिंग खर्चे ऐड होते हैं, क्योंकि जो आप बेयर लो दिखा रहे हो उसमें तो साफ साफ लिखा है अनलोडिंग खर्चे। मेरा पूरी फैमिली से दोबारा एक क्वेश्चन है, आप सब इनको आंसर दोगे इस बच्चे को। ये अनलोडिंग खर्चे सोच के बोलना सर, क्या ये अनलोडिंग खर्चे इस वेसल से ये अनलोड करने के हैं? सोच के बोलना, क्या ये अनलोडिंग खर्चे यहां पर वाले हैं या जब ये एक्सपोर्टर की प्रीमाइस से फॉरेन पोर्ट पे सामान गया होगा वहां पे जो अनलोडिंग हुई होगी वो वाले खर्चे हैं? सर ये वो वाले खर्चे हैं। आपने फिर लाइन ध्यान से पढ़ी क्या है? यही तो प्रॉब्लम आपके अंदर है, रटने वाला बच्चा एक बात ध्यान दे। सर उसने साफ साफ बोला कि जो भी तुम्हें खर्चे ऐड करने हैं ना, to the place of importation. Sir वो at the place of importation नहीं कह रहा, वो to the place of importation कह रहा है, वो एट की बात नहीं कर रहा। मेरा आपसे दोबारा से क्वेश्चन है कि जो ये अनलोडिंग खर्चे हैं, ये अनलोडिंग खर्चे ना सर, ये at the place of importation है, इंपोर्टेशन के प्लेस पर ये खर्चे हो रहे हैं, इंपोर्टेशन के प्लेस आने तक ये खर्चे नहीं हुए। सोच के बोला, इंपोर्टेशन के प्लेस के आने तक, आने तक का मतलब क्या है, यहां पानी। It means जब ये वेसल इंडियन पोर्ट पे आ गया, उस वेसल के वहां आने तक, उससे पहले आपने जो भी खर्चे किए होंगे वो ऐड होंगे। जब ये वेसल आ गया उसके बाद जो उसकी अनलोडिंग होगी ना, वो गलती से भी ऐड मत कर देना।
बच्चा कह रहे हैं सर आपको कोई दिक्कत है क्या? मैंने कहा क्यों? कहता आप एक लाइन को पांच बार रिपीट करते हो, हमें समझ में आ गया कि अनलोडिंग खर्चे ऐड नहीं करने, आप ही ऐड करके आओगे, आप ही ऐड करके आओगे, क्योंकि रटने वाला बच्चा ना ये तो देख लेगा अनलोडिंग खर्चे ऐड करने हैं, वो ये नहीं देख पाएगा कौन से ऐड नहीं करने। तो सर अगर वो अनलोडिंग खर्चे दिए हुए हैं, अगर वो अनलोडिंग खर्चे दिए हुए हैं पहले के, पहले का मतलब एक्सपोर्टर की प्रीमाइस से फॉरेन पोर्ट तक अनलोडिंग खर्चा हुआ, कोई फॉरेन पोर्ट पर कोई अनलोडिंग खर्चा हुआ, हम ऐड करेंगे, बट अगर इंडियन पोर्ट पे सामान आ गया उसकी अनलोडिंग में खर्चा हुआ है, उसको हम ऐड नहीं करेंगे, बस ये बात ध्यान देना। तो मेरी बात समझ में आ रही है जी? तो गवर्नमेंट ने साफ साफ क्लियर कर दिया कि भैया एक्सपोर्टर की प्रीमाइस से, एक्सपोर्टर की प्रीमाइस में इंडिया के पोर्ट तक, यहां तक आने तक चार खर्चे होंगे, आपको ऐड बैक करने पड़ेंगे। उसके बाद अब ये चार खर्चे नहीं है सर, अब ये चार नहीं है, अब जो ये ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है ना, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है, इसमें दो खर्चे इन्होंने और ऐड किए हैं। देखो आपको दिखाता हूं, the cost of transport of imported goods refer to in clause A, जो भी हम पढ़ के आ रहे हैं, includes the ship demurrage charges, chart on chartered vessel, lighterage और बैरेज चार्जेस। मतलब जो शिप डेमरेज चार्जेस होते हैं और जो लाइटरेज चार्जेस होते हैं ना, उसको आप ट्रांसपोर्टेशन की कॉस्ट में इंक्लूड करोगे, मतलब वो भी ऐड करोगे, तो एक तरह से छह खर्चे हमें ऐड बैक करने हैं। एक तरह से हमें छह खर्चे ऐड करने हैं सर। इन छह खर्चों में सबसे पहली एडजस्टमेंट हमारी टेन टू की ये है। बच्चा कहता है सर आपने तो यहाँ पे कहीं इंश्योरेंस लिखा ही नहीं, और आपने तो कहा था यहाँ पे इंश्योरेंस भी ऐड होगा। आप अगला पॉइंट पढ़ो ध्यान से, देखो अगले पॉइंट में क्या लिखा है, point number B, cost of insurance to the place of importation. मतलब इंपोर्टेशन के प्लेस आने तक, इंपोर्टेशन के आने तक आपने उससे पहले जो भी इंश्योरेंस खर्चे किए होंगे वो भी आपके ऐड हो जाएंगे। अच्छा अब सुना ध्यान से, अब यहां पे निकल के क्या आया, अब निकल के क्या आया, अब क्रक्स देखो जी। क्रक्स ये है, ये आपकी इंडिया की ये बेसलाइन है, बहुत ध्यान सुनना जी, बहुत ध्यान सुनना, ये बेसलाइन है, ये आपकी एक्सपोर्टर की प्रीमाइस है, ये आपका फॉरेन पोर्ट है, ये आपका इंडियन कस्टम पोर्ट है और ये आपका फॉरेन कस्टम पोर्ट है, और यहाँ पे ये आपके वेसल्स हैं जो आपका सामान इंडिया में लेकर आ रहे हैं, ठीक है जी। अब यहाँ से पहले फॉरेन पोर्ट पे सामान जाएगा, यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी होगी, यहाँ पे इंश्योरेंस कॉस्ट भी होगी, और अगर कोई लोकल टैक्स होंगे वो भी यहाँ पे लग जाएंगे, ठीक है जी। उसके बाद यहाँ पे सामान आ गया। अब याद करो इस प्राइस को हम क्या बोलते हैं, तो मुझे फटाफट से बोल दो एक्स फैक्ट्री प्राइस। फिर यहाँ पे सामान आ गया, ये बन गया F A S price. F A S में फिर ये सामान यहाँ पे लोड होगा ना, यहाँ पे लोड होगा। अब अगर एफ ए एस के अंदर मैं लोडिंग चार्जेस ऐड कर दूंगा तो वो एफ ओ बी बन जाएगा, तो ये प्राइस मेरा निकल के आ गया एफ ओ बी, ये मेरा एफ ओ बी एक तरह से निकल के आ गया।
अब इस एफओबी के बाद रास्ते में दो खर्चे होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन और इंश्योरेंस। तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, वो भी हम ऐड बैक करेंगे, तो इसमें हम सीओटी और सीओई ऐड कर देंगे। ये मेरी वैल्यू क्या निकल के आएगी, सीआईएफ वैल्यू। अब जब यहाँ पे मेरी वैल्यू सीआईएफ वैल्यू आ गई, उसके बाद ना फिर मैं अनलोडिंग करूंगा, सामान तो मुझे उतारना पड़ेगा ना। तो गवर्नमेंट कह रही है ये जो अनलोडिंग होगी ना, ये वाली जो अनलोडिंग होगी ये इस वैल्यू में ऐड नहीं करोगे, उससे पहले अगर कोई अनलोडिंग खर्चे हैं वो तुम ऐड करोगे। इंडियन पोर्ट पे अगर कोई सामान आ गया, उस सामान को उतारने के लिए जो अनलोडिंग खर्चे होंगे उस वैल्यू को तुम्हें ऐड नहीं करना, बस ये पर ध्यान देना। तो सिंपल सी बात ये निकल के आ रही है कि भैया यहां से वो सामान चला, जब यहां से वो सामान चला ना, यहां से वो सामान चला और जब वो यहां पानी में सामान पहुंचा, कई बच्चे यहाँ पे सेशन छोड़ के भाग गए होंगे, उनको लग रहा होगा विवेक सर दस दस बार बोल रहे हैं, बट जो बच्चे बैठे हैं वो कुछ कमा के जाएंगे सर आज, कुछ अर्निंग करके जाएंगे, कुछ नॉलेज लेके जाएंगे। तो मैं दोबारा बोल रहा हूं, यहां से जब वो सामान चला, यहां से लेके यहां तक, इसके बीच में, मतलब इसके बीच में आपने जो भी खर्चे किए होंगे ना, वो सारे आपको ऐड करने पड़ेंगे। टेन टू की पहली और दूसरी एडजस्टमेंट बस ये है, चाहे वो ट्रांसपोर्टेशन वाला खर्चा है, चाहे वो अनलोडिंग वाला खर्चा है, चाहे वो हैंडलिंग चार्जेस है, चाहे वो शिप डैमरेज चार्जेस हैं, चाहे वो लाइटरेज चार्जेस हैं, चाहे वो इंश्योरेंस खर्चे हैं। बस हमको ये देखना है कि यहां से जब वो सामान चला और जब इस पोर्ट पे सामान पहुंचा, इसके बीच में जो भी आपने खर्चे किए, किसी भी तरह के खर्चे किए, किसी भी तरह का मतलब उन्होंने बता दिए, ट्रांसपोर्टेशन होंगे, हैंडलिंग चार्ज होंगे, लोडिंग खर्चे होंगे, अनलोडिंग खर्चे होंगे, शिप डैमरेज होंगे, लाइटरेज चार्जेस होंगे, उसके बाद इंश्योरेंस खर्चे होंगे, तो ये सारे आपको ऐड करने हैं बस, ठीक है जी। उसके बाद के यहां पर आने के बाद के जो आपने खर्चे किए, अनलोडिंग खर्चा किया, ये सामान इंडिया के पोर्ट पे आ गया, उसके बाद यहां पे और भी कई खर्चे होंगे, वो हमें वैल्यू में ऐड नहीं करने, बस ये पर ध्यान देना। मेरी बात समझ में आ रही है? तो ये हमारी एडजस्टमेंट टेन टू की है। अच्छा अब सुना ध्यान से, अब बच्चा कहता है चलो सर ये तो समझ में आ गया कि हमें टेन टू की एडजस्टमेंट में छह खर्चे तो वो हैं और सातवां खर्चा इंश्योरेंस, तो टोटल सात खर्चे हमें ऐड करने हैं जो एग्जॉस्टिव लिस्ट है। आप में से कोई ऐसा बच्चा है जो मुझे सात खर्चे एक बार दोबारा से बता दे, फिर मैं आगे बढ़ूंगा। कोई बच्चा आप में से जो सात खर्चे मुझे बता दे कि सर ये वाले सात खर्चे हैं, बताओ जी कौन कौन सा। सबसे पहला ट्रांसपोर्टेशन, हैंडलिंग चार्ज, पीछे बोलो सर याद हो जाएंगे आज ही। मैंने क्या कस्टम की रिवीजन, सर ध्यान सुना मैं झूठ नहीं बोल रहा, कस्टम की रिवीजन अगर सात के साथ कर लोगे ना कस्टम खत्म हो जाएगा सात का, दोबारा कभी एग्जाम से पहले नहीं उठाना पड़ेगा, मेरी गारंटी है सर, क्योंकि इतनी इतनी रिपीटेशन करवा दूंगा, इतनी रिपीटेशन करा दूंगा और प्रैक्टिकल क्वेश्चन इतने भर भरकम करवा दूंगा ना, आप कहोगे सर कस्टम में क्वेश्चन कहीं से बन जाए, हमें कोई टेंशन नहीं है, ठीक है जी। तो ये महीना पूरा कस्टम पे डिवोटेड है, बट वो तब अगर आप, आप साथ में पार्टिसिपेट करोगे सर, रिजल्ट मेरा नहीं आना, डिग्री मेरे पास मेरी है, रिजल्ट आपका आना है, वो तब आएगा अगर पार्टिसिपेट करोगे आप। तो मुझे फटाफट से बोलो खर्चे कौन कौन से हैं, transportation, handling charges, loading charges, unloading charges, ship demurrage charges, lighterage charges और इंश्योरेंस चार्जेस। ये सात खर्चे हमें प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन तक के जो भी होंगे हमें ऐड करने हैं। ये हमारी टेन टू की पहली एडजस्टमेंट है। अच्छा अब सुना ध्यान से, ये तो हमें समझ में आ गया, ये एडजस्टमेंट हमें पता लग गया।
अब जब इंपोर्टर को लगा ना, जब इंपोर्टर को लगा कि भाई साहब ये तो खतरनाक काम हो गया, क्योंकि पहले जो वाला, पहला जो टेन टू था ना, पहले जो टेन टू था उसमें इतनी एडजस्टमेंट नहीं थी, उसमें इतनी एडजस्टमेंट थी नहीं, बट अब जो नया रूल टेन टू आया है उसमें काफी सारी एडजस्टमेंट है। तो इंपोर्टर ने सोचा यार कि जब वो सामान एक्सपोर्टर की प्रीमाइस से इस पोर्ट पे आएगा, इस पोर्ट से इंडिया के पोर्ट पे आएगा, तो बीच में सारे खर्चे गवर्नमेंट ने कहा हम वैल्यू में ऐड करेंगे, तो अगर वैल्यू ज्यादा निकल गई फिर तो कस्टम ड्यूटी भी ज्यादा आएगी, अगर वैल्यू ज्यादा आ गई फिर तो कस्टम ड्यूटी भी ज्यादा आएगी, और अगर मुझे ज्यादा कस्टम ड्यूटी देनी पड़ गई फिर तो बड़ी दिक्कत वाली बात है। अब इस पर्सन ने ना अलग-अलग तरीके निकाले। इसने बोला जी मुझे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पता ही नहीं है, मुझे इंश्योरेंस कॉस्ट नहीं पता, मुझे हैंडलिंग चार्ज नहीं पता कितनी, मेरे को लोडिंग खर्चे कितने हैं वो नहीं पता, अनलोडिंग खर्चे कितने हैं वो नहीं पता। मतलब इसने ही अब ये बोलना स्टार्ट कर दिया कि ये कॉस्ट जो तुम ऐड करने की बात कर रहे हो ना, ये कॉस्ट असर्टेनेबल ही नहीं है, ये कॉस्ट मुझे पता ही नहीं है कितनी है। अब अगर कॉस्ट ही नहीं पता तो ऐड मैं क्या करूं। अब जब स्टार्टिंग में लो नहीं था तो उस टाइम कई सारे कोर्ट्स की जजमेंट थी कि जब ये अगर ये कॉस्ट असर्टेनेबल होगी ना तो फिर जितनी कॉस्ट असर्टेनेबल है, क्योंकि ये तो कॉस्ट असर्टेनेबल नहीं है, तो फिर जितनी कॉस्ट पता है उसी पर कस्टम ड्यूटी लगा दो, इसको छोड़ दो। लोगों के मजे आ गए, लोगों ने भगना डालना स्टार्ट कर दिया, बल्ले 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 बल्ले, अगर कॉस्ट नहीं पता तो इसको बाहर निकालो, जो कॉस्ट पता है उस पर कस्टम ड्यूटी पे करो, मेरा काम तो हो गया। अब गवर्नमेंट को लगा कि भाई साहब क्या चक्कर है ये, भाई अगर ये कॉस्ट हमें नहीं बताएंगे, ये कॉस्ट बोलेंगे असर्टेनेबल नहीं है, हम नहीं निकाल पा रहे, फिर तो ये हर बार क्या बोलेंगे कि भैया मेरी जो यहाँ पे प्राइस होगा एक तरह से एक्स फैक्ट्री प्राइस होगा, वही मेरा सीआईएफ प्राइस बन जाएगा, उस पर मैं ड्यूटी पे करूंगा, बीच वाले सारे खर्चे बच गए। और अगर एक ही इंसान ये करेगा तो हजारों इंसान ये करेंगे। अब जब लोगों ने इस तरह से कस्टम ड्यूटी बचानी स्टार्ट की तो रूल टेन टू में एक पॉइंट उन्होंने और ऐड कर दिया कि अगर तुम्हारी कॉस्ट असर्टेनेबल है, अगर तुम्हारी कॉस्ट असर्टेनेबल है फिर तो जितनी तुम्हारी कॉस्ट होगी ना उसको तुम ऐड कर दो, बट अगर तुम्हारी कॉस्ट असर्टेनेबल नहीं है तो फिर हम क्या करेंगे, इतनी परसेंट जो होगा ना, इतने परसेंट जो होगा हम ये खर्चा मानकर तुम्हारी वैल्यू में ऐड कर देंगे। अब वो कितने परसेंट मानेंगे और वो परसेंटेज किस वैल्यू की निकालनी पड़ेगी, एक तो हमें ये सीखना है, और दूसरा यहां पर एक बात हमें और सीखनी है कि अगर मैं वेसल और व्हीकल से कोई सामान इंपोर्ट कर रहा हूं उसका ट्रीटमेंट अलग लेके चलना है, और अगर मैं बाय एयर कोई सामान इंपोर्ट कर रहा हूं उसका ट्रीटमेंट मुझे अलग लेके चलना है। आपको मैं दिखा देता हूं। लो जी, अब मैं अपने डायग्राम पे आ रहा हूं जो मैं बना के लाया था घर से। ये देखो जी, रूल नंबर टेन टू, सबसे पहला cost of transportation, loading charge, lighterage, barrage charges, unloading charge, handling charge, ship demurrage charge. एक तो हमारे छह खर्चे तो ये हो गए, कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस सातवां खर्चा हमारा ये हो गया, सात खर्चे में ऐड करने हैं। अब मेन पहले छह खर्चों को अलग करते हैं, फिर इंश्योरेंस को अलग करके चलेंगे। अब गवर्नमेंट कह रही है विवेक अगर ये छह खर्चे थे, क्या लिखा हुआ है, associated with delivery of the imported goods to the place of importation. अब अगर ये छह खर्चे आपने सामान इंपोर्ट किया वेसल्स या व्हीकल से, मैं दोबारा बोलूंगा, अगर आपने सामान इंपोर्ट किया जमीन या पानी, हवा छोड़ दो, हवा एक बार छोड़ दो, आसमान एक बार छोड़ दो, एयर एक बार छोड़ दो, गवर्नमेंट करिए अगर तुमने सामान इंपोर्ट किया वेसल के थ्रू, आप सब जानते हो अप्रोक्सीमेट 80% से ज्यादा इंपोर्ट जो है वो सारा वेसल के थ्रू ही होता है, बहुत कम इंपोर्ट जो है वो बाय एयर के थ्रू होता है। तो अगर मैंने सामान इंपोर्ट किया वेसल और व्हीकल के थ्रू और ये कॉस्ट आपकी असर्टेनेबल है, ट्रांसपोर्टेशन का मतलब ये मत समझना सिर्फ कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कह रहा हूं, ट्रांसपोर्टेशन मींस ये जो छह खर्चे हैं ना, ये छह खर्चे असर्टेनेबल हैं, पता है कितने हैं, तो भैया फिर तो एक्चुअल ले लो, फिर तो एक्चुअल ले लो, बात ही खत्म होगी। एक बच्चा कहता है नहीं पता मुझे, कहता मुझे नहीं पता ये खर्चे कितने हैं, ये छह खर्चे असर्टेनेबल नहीं है। एक बच्चा कहता है ऐसा भी तो हो सकता है कि छह में से तीन पता हो तीन ना पता तो क्या करेंगे भाई, क्या हम तीन तो ले लेंगे एक्चुअल और बाकी तीन के वैल्यू से निकालेंगे? नहीं नहीं सर। अब ध्यान रखना, अब अगर कोई भी कॉस्ट आपको नहीं पता ना, तो जो परसेंटेज अब गवर्नमेंट देने जा रही है वो टोटल छह खर्चों की ही है। ये भूल के भी ये गलती मत कर देना कि जो खर्चों की कॉस्ट मुझे पता है वो तो मैं ले लूं, जिसकी नहीं पता उसकी परसेंटेज निकालूं, आपके ऊपर हार्डशिप हो जाएगी, आपके ऊपर डबल इफेक्ट आ जाएगा। क्यों? क्योंकि जो परसेंटेज है वो परसेंटेज ही टोटल छह खर्चों की है। तो देखो यहाँ पे अगर कॉस्ट नहीं पता, नोट असर्टेनेबल, तो 20% ऑफ एफओबी, जितनी तुम्हारी एफओबी है ना उसका 20% जो होगा उतनी वैल्यू हम मान लेंगे। और ये एफओबी का मतलब होता है आफ्टर एडजस्टमेंट 10-1, मतलब 10-1 की एडजस्टमेंट करने के बाद 10-2 की नहीं, क्योंकि 10-2 की तो हम कर ही नहीं है ना, तो 10-1 की एडजस्टमेंट पहले होंगी, 10-1 की एडजस्टमेंट करने के बाद जो एफओबी निकल जाएगी उसका 20%। ठीक है जी। अच्छा, कई बार क्या होता है प्रैक्टिकल लाइफ में यह देखने को मिला कि इंपोर्टर ने बोला जी मुझे एफओबी नहीं पता, क्योंकि आपने बोला एफओबी का 20%, मुझे एफओबी ही नहीं पता, क्लेश खत्म हो गया। तो गवर्नमेंट ने बोला भाई तुझे क्या पता है? उसने कहा जी मुझे एफओबी प्लस में ना कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस, इन दोनों का ना सम टोटल पता है, इन दोनों का मुझे सम टोटल पता है, अलग अलग नहीं पता मुझे, क्योंकि आपने तो बोला भाई जो एफओबी अलग होगी उसका 20% लेंगे। अब मैंने चालबाजी क्या कर दी, मैंने चाल ये चल दी, मैंने कहा अकेली मुझे एफओबी पता ही नहीं है, मैंने कहा जी मुझे एफओबी और इंश्योरेंस खर्चे इन दोनों का सम टोटल पता है, अब बताओ क्या करे। ए, गवर्नमेंट कह रही है अच्छा बेटे जितना चालाक तू है ना उसे कई गुना चालाक हम हैं, या तो तू हमें एफओबी बता दे, अगर बता देगा तो एफओबी का 20 ले लेंगे, नहीं तो बेटा जी जितना ये तेरा सम टोटल है ना उसी का 20% ले लेंगे। अब छुपाओ उसके अंदर, अब मिक्स कर दे इंश्योरेंस उसके अंदर, कर मिक्स कर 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 ना, अब क्यों नहीं कर रहा? नहीं नहीं सर मुझे इंश्योरेंस पता है, सर मुझे इंश्योरेंस पता है। अब इंश्योरेंस तुझे पता होगा, अपने आप पता लगेगा तुझे, क्योंकि अभी तो क्या सोच रहा था कि एफओबी का 20 लेना है तो मैं ये बोलूंगा एफओबी नहीं है मेरे पास तो कॉम्बिनेशन है, तो उस केस में अगर मान लो मैं अलग ही भी करवाता हूं तो मैं इंश्योरेंस को ज्यादा बोल दूंगा या गवर्नमेंट मेरी वैल्यू निकाल लेगी नहीं। तो गवर्नमेंट ने बोला भाई जितने चालाक तुम हो उससे पहले कई गुना चालाक हम हैं, क्योंकि जहां तुम्हारे पढ़ा रहे हो उसके मास्टर हम एक जमाने में हुआ करते थे। तो सिंपल सी बात है बेटा जी कि अगर आपकी एफओबी है तो एफओबी का ट्वेंटी, अगर एफओबी अकेली नहीं पता, एफओबी प्लस इंश्योरेंस पता है, तो उन दोनों का सम टोटल जो होगा उसका ट्वेंटी परसेंट आप निकाल लोगे। बच्चा कहता है सर ये तो तब निकालेंगे ना अगर ये छह कोस्ट जो है मुझे नहीं पता, यस अगर पता है फिर तो एक्चुअल खर्चे हैं। अब बच्चा कहता है सर ये तब है जब आपने इंपोर्ट किया वेसल और व्हीकल से, अब अगर आपने इंपोर्ट किया एयरक्राफ्ट से तो क्या होगा? तो अगर आपने इंपोर्ट किया एयरक्राफ्ट से और अगर कॉस्ट पता है, अगर कॉस्ट पता है तो यहां पे देना ना एक्चुअल और twenty percent whichever is less, it means जितनी तुम्हारी एक्चुअल है और twenty percent whichever is less, मतलब इस केस में एयर वाले केस में ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा, मैं दोबारा बोलूंगा एयर वाले केस में एफओबी के ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा ये छह कॉस्ट हो ही नहीं सकती, जबकि वेसल और व्हीकल में ऐसे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। सर ध्यान से देखना, देखो यहां पर मैंने अलग क्यों किया है, क्योंकि वेसल और व्हीकल वाले केस में अगर एक्चुअल पता है तो एक्चुअल ही लेंगे, चाहे वो ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा ही क्यों ना हो। बट अगर मैं बाय एयर की बात करूंगा ना, अगर एयर की बात करूंगा और अगर मुझे एक्चुअल पता है तो फिर एक्चुअल तो है ही है, और एफओबी का ट्वेंटी परसेंट भी निकालेंगे और which ever is less जो होगा उसको हम कंसीडर करेंगे। क्योंकि गवर्नमेंट ये बात कह रही है कि भैया एयर वाले केस में आपकी ट्रांसपोर्टेशन कम आती है। आप सब जानते हो सर वेसल में ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज्यादा आती है क्योंकि वेसल को आने में टाइम लगता है, ठीक है, उसके बीच में कई स्टॉपेज होते हैं, उसके काफी सारे खर्चे होते हैं, तो गवर्नमेंट कहते हैं वहां पे तो जो एक्चुअल होंगे वही हम लेंगे, हम एयर वाले केस में जो एक्चुअल और twenty which ever is less जो होगा वो लेंगे। बच्चा कहता है सर अगर एक्चुअल प्राइस पता ही नहीं है तो फिर तो बात ही खत्म हो गई, अगर असर्टेनेबल नहीं है फिर तो वेसल और व्हीकल में जो लेते थे ट्वेंटी परसेंट ऑफ एफओबी, और अगर एफओबी प्लस इंश्योरेंस का सम टोटल पता है तो फिर उसका जो सम टोटल होगा उसका ट्वेंटी परसेंट ले लेंगे।
बच्चा कह रहे हैं सर एक बार ना हम आपको ना रिवाइज करवाना चाहते हैं क्योंकि हम थोड़े कंफ्यूज हो चुके हैं, और सर आप भी कमिटमेंट करके जाओ, आप आज क्लास ऐसे खत्म नहीं करोगे, आप हमें एक दो क्वेश्चन कराओगे। सौ परसेंट कराऊंगा, ठीक है जी, कसम लगे आपको कराऊंगा, दो तीन क्वेश्चन कराऊंगा सर, ऐसे नहीं जाऊंगा। क्वेश्चन तो मैं बहुत सारे करने हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन के जब सेशन होंगे उसमें हमें करने हैं। एग्जी प्रोफेशनल वाले बच्चे क्वेश्चन की टेंशन मत लें आप। आपको जब मैंने बोल दिया कि अपने भाई पे विश्वास करो, कस्टम की टेंशन मत लो तो मत लो। जिस दिन मेरा कस्टम प्रैक्टिकल क्वेश्चन के साथ खत्म हो जाएगा ना, उस दिन अपने एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन उठा लेना, अगर सोल्व ना हो तो मुझे बोल देना, ठीक है ना। क्योंकि कई बच्चे कह रहे हैं सर आप जो भी करा रहे हो उसमें कई क्वेश्चन सोल्व हो, अभी होंगे कैसे, अभी होंगे नहीं सर, क्योंकि जब तक मैं पहले प्रैक्टिस नहीं कराऊंगा, मैं आपको क्वेश्चन पढ़ना नहीं सिखाऊंगा, क्योंकि आपके पढ़ने में और मेरे साथ पढ़ने में जमीन आसमान का फर्क होता है। क्योंकि आप पढ़ते हो अपनी मस्ती में, आप पढ़ते हो जल्दबाजी के चक्कर में, आप कई पॉइंट छोड़ जाते हो और वही पॉइंट एग्जाम में दिक्कत क्रिएट करते हैं। इधर सुना ध्यान से, बच्चा कह रहा है सर मुझे ना एक बार रिवाइज कराना है, कराओ। अ, सर मुझे ने आपने अभी तक ये बताया है कि यहाँ पे जैसे मान लो आपने बोला भाई ये इंडिया की ये तो बेसलाइन है, ये एक्सपोर्टर की प्रीमाइस है, ये फॉरेन कस्टम पोर्ट है, ये इंडियन कस्टम पोर्ट है, तो हमें वैल्यू निकालनी है। अब यहाँ से यहाँ सामान जाएगा, यहाँ से यहाँ सामान जाएगा, तो सर यहाँ से यहाँ पानी तक तो बीच में तो काफ़ी सारे खर्चे होंगे। मैं कह रही बिल्कुल होंगे। तो गवर्नमेंट कहती है सबसे पहला रूल टेन टू में कि तुम्हें ये खर्चे ना ऐड करने पड़ेंगे वैल्यू में, ठीक है। और कौन कौन से खर्चे हैं, ट्रांसपोर्टेशन खर्चे होंगे, ठीक है, उसके बाद आपके लोडिंग खर्चे होंगे, अनलोडिंग खर्चे होंगे, हैंडलिंग चार्ज होंगे, उसके बाद शिप डैमरेज खर्चे होंगे और लाइटरेज चार्ज होंगे। ये छह खर्चे आपको ऐड करने हैं और फिर आपको इंश्योरेंस भी ऐड करना है। तो सर सबसे पहले हम छह खर्चों की बात करते हैं। सर अब ये छह खर्चे जो है ना, अब ये कितने एड बैक होंगे, पहले आप ये देखो कि जो सामान यहां से यहां तक आया वो आया कैसे। अगर बाय वेसल आया, ठीक है जी, या बाय रोड आपका आया, मतलब बाय व्हीकल आया, तो उस केस में ट्रीटमेंट हम करेंगे अलग। और अगर आपका बाय एरोप्लेन आया, मतलब बाय एयरक्राफ्ट के थ्रू आया, उसका ट्रीटमेंट करेंगे अलग। मगर ये क्या ट्रीटमेंट अलग करेंगे, कहता है अगर आपका ऐसे आया और एक्चुअल खर्चे पता हैं फिर तो एक्चुअल ही लेंगे चाहे वो कितने हो, और अगर एक्चुअल नहीं पता फिर एफओबी का ट्वेंटी परसेंट ले लेंगे। ये तो होगा इस केस में। सर अगर बाय एयर के थ्रू आ रहे हो और एक्चुअल पता है, आए एयर के थ्रू रहे हो और एक्चुअल पता है, तो बस ये ध्यान देना कि वो एक्चुअल जो है ना वो एफओबी के ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा ना हो। अगर वो एफओबी के ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा हैं तो एफओबी का ट्वेंटी परसेंट लेंगे, और अगर वो एफओबी के ट्वेंटी परसेंट से कम है फिर जो कम वाले होंगे वही लेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट कह रही है एफओबी का ट्वेंटी परसेंट और actual which ever is less. बच्चा कहता है सर अगर ये पता ही नहीं है कितने खर्चे हैं फिर तो वही एफओबी का ट्वेंटी परसेंट आप ले लो। ये सारी बातें मैंने तब बताई हैं उन छह खर्चों के बाद।
बच्चे कहते हैं सर आपने हमें इंश्योरेंस की बात भी की थी, अब इंश्योरेंस में देख लो जी। इंश्योरेंस में, इंश्योरेंस में सब कुछ एक समान है, वेसल, व्हीकल, एयर तीनों में एक बराबर है। अगर पता है तो एक्चुअल ले लो, और अगर नहीं पता, अगर नहीं पता फिर जो एफओबी है उसका 1.125% ले लो। अब जब मैं परसेंटेज बोल रहा हूं ना, आप में से कई बच्चे खुश हो रहे हैं एक्सी वाले जिनका प्री टेस्ट होता है। बच्चा कह रहे हैं यार प्री टेस्ट में कस्टम के वैल्यूएशन के यही तो क्वेश्चन पूछ रहे थे, मुझे समझ नहीं आती उस टाइम, अब तो आ गए, अब तो आ गए ना, टेंशन मत लो। जो आपके प्री टेस्ट में क्वेश्चन बनते हैं ना, आपके एग्जाम में भी इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं। परसेंटेज वाले बताओ इंश्योरेंस की कितनी परसेंट मैं लूंगा। तो सर सिंपल सी बात है, अपना माइंड बिल्कुल क्लियर करके चलना कि वो छह खर्चे अलग और इंश्योरेंस अलग। वो छह खर्चे में दो बाइफर्केशन करेंगे, व्हीकल और वेसल अलग करेंगे, एयर अलग करेंगे, इंश्योरेंस वाले में सब कुछ एक साथ करेंगे। इंश्योरेंस वाले में पता है तो जितने एक्चुअल है वो लेंगे, और अगर नहीं पता फिर एफओबी का 1.125% जो होगा उसके बेस पे हम ले लेंगे। ठीक है जी, तो ये आपके खर्चे हैं। अब देखो यहां पर आपको दिखाता हूं। सबसे पहले आपने एफओबी निकाल ली 14/1, प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल, ट्रांजैक्शन वैल्यू ये आपने वैल्यू निकाल ली, उसमें आपने एडजस्टमेंट की 10/1 की, 10/1 की कौन सी, वही कमीशन हो गया, पैकिंग कॉस्ट हो गया, कंटेनर कॉस्ट हो गया, रॉयल्टी लाइसेंस फीस हो गया, ये आपने ऐड कर दिया। अब ये आ गई एफओबी आफ्टर एडजस्टमेंट 10/1। अब ये जो 10/1 में निकल के उसके बाद हम करेंगे adjustment 10/2, transportation, landing charge, unloading खर्चे, हैंडलिंग खर्चे, एटसेट्रा एटसेट्रा, मतलब दो और खर्चे और हैं, ये आप ऐड करोगे। फिर कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस आप ये ऐड करोगे, देन आपकी ये सीआई वैल्यू निकल के आ जाएगी। इस तरह से आपकी सीआई वैल्यू आएगी। ठीक है जी। अच्छा अब सुना ध्यान से, कहना क्या चाह रहा हूं। अब जो ये सीआई वैल्यू निकल के आई है, सीआई वैल्यू का मतलब क्या होता है कि भैया ये अगर इंडिया की बेसलाइन है तो यहाँ पानी है, तो इंडिया के पोर्ट पे जब वो सामान पहुंचा उस टाइम वैल्यू कितनी है, क्योंकि उसके बाद के जो अनलोडिंग खर्चे होंगे वो तो हमें ऐड करने ही नहीं, तो इट मींस इस पानी में जो वैल्यू है उस वैल्यू को हम सीआई वैल्यू बोलते हैं। अब बच्चा कहता है सर ये वैल्यू तो फॉरेन करेंसी में होगी ना, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि अगर मैंने कोई सामान बाहर से इंपोर्ट किया तो उस केस में जो ट्रांजेक्शन होगी फॉरेन करेंसी में होगी, और जो ये सीआई वैल्यू निकाली ये भी फॉरेन करेंसी में होगी। मैं कह बिल्कुल। कहता बट सर इंडिया में जो हम कस्टम ड्यूटी पे करेंगे वो तो इंडियन रुपीस में करेंगे। अब अगर ये सीआई वैल्यू फॉरेन करेंसी में है तो इस फॉरेन करेंसी की वैल्यू को हमें इंडियन करेंसी में कन्वर्ट भी तो करना पड़ेगा। मैं कह बिल्कुल करना पड़ेगा। कहता किस रेट से करेंगे भाई, जो ये हमारी वैल्यू है इसका रेट ऑफ एक्सचेंज हम कौन सा लेंगे? तो गवर्नमेंट कहती है देखो जी इसको कन्वर्ट करेंगे आईएनआर में। अब कैसे कन्वर्ट करेंगे? सीआई वैल्यू फॉरेन करेंसी में, rate of exchange notified by CBIC on the date when bill of entry filed for home consumption. जब तुम होम कंजम्पशन के लिए बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे, मैं दोबारा बोल रहा हूं, जब होम कंजम्पशन के लिए बिल ऑफ एंट्री फाइल करोगे उस दिन जो सीबीआईसी का रेट ऑफ एक्सचेंज होगा ना उस रेट से मल्टीप्लाई करोगे। और जो बच्चे भी मेरे बात ध्यान से नहीं सुन रहे, क्योंकि कई सारे बच्चे हैं सर मुझे पता, आपको लगता है मुझे पता नहीं लगता, सर सात साल हो चुके हैं पढ़ाते हुए और मुझे पता है यूट्यूब पे कितना बच्चा सुनता है और फ्री वाली क्लास तो बच्चा कितना सुनता है मुझे सब पता है। बट प्रॉब्लम पता है क्या, मैंने कभी ये सोच के डाला ही नहीं कि क्लास फ्री में है, क्योंकि मैंने अपनी पूरी जान लगाई है। अगर मैं फ्री सोच के डालता तो फिर मैं सारी रिवीजन ना दो तीन घंटे में कस्टम खत्म कर देता। सर दो तीन घंटे से ऊपर का नहीं है, फिर मैं हर क्लास एक एक घंटे की डालता ही नहीं, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है कि दो तीन घंटे में रिवीजन भी करा दूंगा ना तो भी एग्जाम के क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे। बट मेरा मोटिव यह है कि जिसने पहले कभी कस्टम पढ़ा ही नहीं है वो भी कम से कम अगर ये क्लास देखेगा उसको समझ में आ जाएगा। बट प्रॉब्लम क्या, आपको लग रहा है फ्री में है तो हम क्यों पढ़े, कोई दिक-, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में आपको दिक्कत आएगी। इधर सुना ध्यान से, कहना क्या चाह रहा हूं। अब यहां पे ना सर मैंने क्या बोला, रेट ऑफ एक्सचेंज वो लेंगे जो नोटिफाइड किया सीबीआईसी ने। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, आपके क्वेश्चन में ना आपको दो रेट दिए होंगे, वो बोलेगा जी rate of exchange notified by Reserve Bank of India और rate of exchange notified by CBIC, आप वहां पे कंफ्यूज हो जाओगे। तो जितने बच्चे मेरी फैमिली के इस टाइम सामने बैठे हैं, बस ये बात ध्यान देना कि जब भी हम कस्टम ड्यूटी निकालेंगे, जब भी हमें वैल्यू निकालनी होगी इंडियन रुपीज में, तो जो सीबीआईसी का रेट होगा उस रेट से वैल्यू को मल्टीप्लाई करेंगे, बस ये बात ध्यान देना। मैं दोबारा बोलूंगा, कस्टम के पर्पस के लिए, ड्यूटी के पर्पस के लिए जो सीबीआईसी का रेट ऑफ एक्सचेंज होगा वो लेना, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गलती से मत ले लेना। बच्चा कहता है sir Reserve Bank of India का रेट ऑफ एक्सचेंज क्या हम नहीं लेते? कहीं पर भी लेते हैं। जब इंपोर्टर को मुझे, जब इंपोर्टर एक्सपोर्टर को पेमेंट करेगा तो पेमेंट उसकी बनती कितनी है, उसकी पेमेंट कितनी बनती है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बेस पे होता है। बट जब हमें कस्टम में कस्टम ड्यूटी निकालनी होती है उसकी वैल्यू कितनी आएगी, उसके लिए हमें सीबीआईसी का लेना होता है। तो भैया हमारा काम तो कस्टम ड्यूटी निकालना है, हमारा काम ये नहीं है ट्रांजैक्शन किस प्राइस पर हुई है उसका क्या करेंगे, पेमेंट कितनी करेगा। हमारा काम ये है कि अब ये सामान अगर इंडियन पोर्ट पे आ गया, ये सीआईएफ वैल्यू आ गई है, इस सीआईएफ वैल्यू को इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करके फिर कस्टम ड्यूटी निकालनी है। तो इंडियन रुपीस में कन्वर्ट कैसे करेंगे, तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, सीबीआईसी का जो रेट ऑफ एक्सचेंज होगा उससे मल्टीप्लाई कर लेना। तो प्रोफेशनल वाले बच्चे भी ध्यान दें, उनके एग्जाम में जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन बनेगा वहां पे दो रेट दिए होंगे जी, और एग्जी वाले बच्चे जो गोले भरने वाले हैं वो ये ध्यान दें, आपके एग्जाम में चार ऑप्शन दिए होंगे कि इन चार में से रेट कौन सा लूं। तो जिस दिन होम कंजम्पशन की बिल ऑफ एंट्री फाइल की उस दिन सीबीआईसी का जो रेट ऑफ एक्सचेंज होगा उस रेट से मल्टीप्लाई करोगे, बस ये बात ध्यान दो, ठीक है जी। अब देखो यहाँ पे आपकी वैल्यू निकल के आ गई आईएनआर में, और अब यहाँ पे आपकी इसको बोलते हैं असेसेबल वैल्यू, टैक्सेबल वैल्यू। अब इस वैल्यू पर कस्टम ड्यूटी लग जाएगी, बस ये बात ध्यान देना। अब एक कस्टम ड्यूटी कैसे निकालनी है, देखो जी, असेसेबल वैल्यू आपने निकाल ली, सबसे पहला basic custom duty, assessable value पर बेसिक कस्टम ड्यूटी लगा दोगे।
उसके बाद सोशल वेलफेयर सरचार्ज, इस बेसिक कस्टम ड्यूटी का टेन परसेंट। आपको मैंने पहले भी कहा था social welfare surcharge protective duty हो गया, एंटी डंपिंग ड्यूटी हो गया, सेफ गार्ड ड्यूटी हो गया, इस पे नहीं लगता। ये सिर्फ बेसिक कस्टम ड्यूटी पे लगता है। ये सीवीडी पे लगता था, ये एनसीसीडी पे लगता था, बट वो दोनों ड्यूटी प्रैक्टिकल लाइफ में खत्म हो चुकी हैं। तो अब ये सोशल वेलफेयर सरचार्ज जो टेन परसेंट लगाना है, ये सिर्फ बेसिक कस्टम ड्यूटी पे लगाना है, ठीक है। तो बेसिक कस्टम ड्यूटी का टेन परसेंट वो निकल के आ गया, और अब यहाँ पे निकल के आ गया आईजीएसटी। अब ये आईजीएसटी जो होगा वो किसका निकल के आएगा, जो आपकी असेसेबल वैल्यू है, ये वो आपने असेसेबल वैल्यू निकाली, इसमें कस्टम ड्यूटी आपने ऐड की, इसमें सोशल वेलफेयर ऐड किया। अब ये जो टोटल वैल्यू निकल के आ रही है, ये जो टोटल वैल्यू है, इस वैल्यू पर आपका आईजीएसटी निकल के आएगा, इस वैल्यू पर आईजीएसटी निकल के आएगा। बस ये पर ध्यान दो, ये आपकी फिर टोटल कस्टम ड्यूटी है। कोई दिक्कत तो नहीं है? पक्का पक्का, ठीक है जी। अब यहां पे इस तरह से कस्टम ड्यूटी निकल के आएगी। अब एक बच्चे का ना सामने बैठा है, बच्चे का डाउट मेरे पास ये आ रहा है, बच्चा कह रहा है सर मुझे ना ये समझ नहीं आ रहा कि आपने कहा था कि कंपनसेशन सेस भी लगता है, तो वो तो आपने यहां लिखा नहीं। अब यहां पे अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है, वैसे नॉर्मली दिया नहीं होता, बट अगर दिया हुआ है कंपनसेशन सेस, तो जिस वैल्यू की आपने आईजीएसटी ड्यूटी निकाली है ना, उसी वैल्यू का वो सेस लगेगा। गलती से भी कंपनसेशन सेस निकालते हुए आईजीएसटी ऐड मत कर लेना सर, क्योंकि कई नालायक बच्चे होते हैं, वो पता है क्या सोचते हैं कि ऊपर वाली सारी चीजें मैं ऐड कर लूंगा फिर सेस निकालूंगा। नहीं, जिस वैल्यू का आईजीएसटी उस वैल्यू का सेस। मेरे पीछे पांच बार बोलोगे क्योंकि रटना है सर, हमारा मुकाबला रटने वालों के साथ भी है जो बच्चे बाहर बैठे, तो मुकाबला हमारा किसी से भी हो, समझने वालों से तो भी हम करके आएंगे, रटने वालों से तो भी हम तैयार होके जाएंगे। तो मेरे पीछे पांच बार बोलोगे, जिस ड्यूटी पर आईजीएसटी उस ड्यूटी पर सेस लगेगा, जिस ड्यूटी पर आईजीएसटी मतलब जिस ड्यूटी मींस जिस वैल्यू पर, ठीक है जी, वन टू थ्री फोर स्टार्ट दोबारा से, जिस वैल्यू पर आईजीएसटी उस वैल्यू पर सेस लगेगा, जिस वैल्यू पर आईजीएसटी उस वैल्यू पर सेस लगेगा, जिस वैल्यू पर आईजीएसटी उस वैल्यू पर सेस लगेगा, जिस वैल्यू पर आईजीएसटी उस वैल्यू पर सेस लगेगा, जिस वैल्यू पर आईजीएसटी उस वैल्यू पर सेस लगेगा। बस ये पर ध्यान देना, ठीक है जी। तो जिस वैल्यू का भी आप आईजीएसटी, मतलब ये वाली जो वैल्यू का आपने आईजीएसटी निकाला, तो सेम ही वैल्यू का कंपनसेशन सेस निकाल देना अगर क्वेश्चन में दिया हो। बच्चा कहता है सर आपने हमें यह बता दिया कि भैया पहले तो सीआईएफ वैल्यू को इंडियन रुपीस में कैसे कन्वर्ट करना है वो हमें समझ में आ गया। अब जो आपने बेसिक कस्टम ड्यूटी जो आपने उठाई है, तो बेसिक कस्टम ड्यूटी का जो आपने रेट लिया है, तो वो रेट किस दिन का हमें लेना है वो तो बताओ। अब जो भी हमारी कस्टम ड्यूटी है उसका रेट हम किस दिन का लेंगे वो ध्यान से देखना जी। आपको मैंने कहा था, याद करो, जो हम मेरे ख्याल से रिवीजन क्लास नंबर थ्री या फोर कर रहे थे, आपको मैंने वहां पे बताया था कि ना मैं वैल्यूएशन वाले टॉपिक पे आऊंगा तो रेट हम कौन सा लेंगे मैं आगे रख के बताऊंगा। अब मेरा वो पॉइंट आ चुका है। देखो यहाँ पे section fifteen rate of custom duty import वाले केस में कौन सा लेना है, तो गवर्नमेंट करे डेट ऑफ अराइवल और एंट्री इनवर्ड।
और date when bill of entry file for home consumption, ठीक है जी। It means whichever is later जो होगा, इन दोनों में से जो भी लेटर होगा ना उस दिन का रेट मुझे लेना है। बच्चा कह रहा है नहीं समझ आया सर, ये पॉइंट हमें समझ नहीं आया। मैं आपको बताता हूं सर, एक बात मैं बोलना, क्या वेसल के आने से पहले हम बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं? क्या वेसल के आने से पहले हम बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं? बच्चा कह रहा है नहीं कर सकते। धन्य भाग, धन्य भाग, आपके चरण कहाँ हैं? मेरे बैंगनी, मेरे मेहरून कलर के बच्चे कहाँ हैं चरण आपके? बच्चा कह रहा है आने से पहले बिल ऑफ एंट्री फाइल ही नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। नालायक को याद करो रिवीजन क्लास नंबर थर्ड या फोर, आपको मैंने कहा था आने से पहले बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं, बट वो जो वेसल है वो तीस दिन के अंदर अंदर इंडिया में आ जाना चाहिए। मैंने आपका डाउट सेशन के अंदर भी क्लियर किया था। क्या पहली क्लास है आपकी आज? बहुत बढ़िया नालायक बच्चे, पहली क्लास है, छठी रिवीजन क्लास को पहली क्लास बच्चा बना के बैठा है। बच्चा कह रहा है पांच छोड़ो ना, हमें तो बस वैल्यूएशन देखना था। सर ये वैल्यूएशन सारा इंटरलिंक है उन पांच रिवीजन क्लास से, तभी यही प्रॉब्लम आती है आपको एग्जाम में। प्रॉब्लम पता है क्या, आप अपने मतलब की बात देखते हो, बाकी कहते हो सर ने डाल दिया डाल दिया, हमें क्या करना। अब एक बात मैंने सोच के बोलना, आप जिसने वो क्लास देखी है कि भैया आने से पहले बिल ऑफ एंट्री फाइल कर सकते हैं, उसको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। अब आने से पहले ध्यान सुना, आए यहां पर, मान लो आप यहां पर आए, यहां पे अराइवल है, यहां पे अराइवल है, आपने यहां बिल ऑफ एंट्री फाइल कर दी, तो गवर्नमेंट ने बोला रेट कौन सा लगेगा, बिल ऑफ एंट्री अराइवल, फिर अराइवल के दिन का जो रेट होगा ना वो रेट एप्लीकेबल करेंगे। अब आप आ गए, अब आप आ गए, आपने आने के बाद बिल ऑफ एंट्री फाइल की, क्योंकि मैंने कहा था ना जब आप आते हो उस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हैं, उससे अगले दिन फाइल करते हैं, मतलब उसके बाद आपने फाइल की। अब आने के बाद अगर बिल ऑफ एंट्री फाइल की है तो रेट फिर कौन सा लगेगा, फिर जब आपने बिल ऑफ एंट्री फाइल की ना उस दिन का रेट लगेगा। अच्छा, मतलब सर इस पॉइंट का मतलब ये है कि अगर मैंने आने से पहले बिल ऑफ एंट्री फाइल कर दी तो बिल ऑफ एंट्री का रेट नहीं लगेगा, फिर जब मैं आया उस दिन का रेट लगेगा। यस। और अगर आने के बाद बिल ऑफ एंट्री फाइल की है फिर लेटर मेरा बनेगा बिल ऑफ एंट्री वाला, फिर जो बिल ऑफ एंट्री की डेट होगी वो रेट लगेगा। आंसर इज यस। तो ये कहना चाहता हूं आपके एग्जाम में अगर ये दो डेट दी होंगी ना, अराइवल की या एंट्री इनवर्ड की और बिल ऑफ एंट्री की, तो इनमें से जो भी रटने वाला बच्चा बात ध्यान दे उनकी बारी आ चुकी है, इनमें से जो भी लेटर डेट होगी, अर्लियर नहीं कह रहा मैं, दोबारा बोल रहा हूं, आपके एग्जाम में हम क्वेश्चन करेंगे काफी सारे, उसमें आपको दिखाऊंगा दो डेट दी हैं, फिर याद कराऊंगा कि याद करो रिवीजन क्लास नंबर सिक्स, आपको तुरंत याद आएगा। तो जो भी आपकी लेटर डेट होगी ना, लेटर डेट वाला जो रेट होगा उस रेट को हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है जी। और एक्सपोर्ट वाले केस में तो जिस दिन क्लियरेंस के लिए, जिस दिन क्लियरेंस के लिए आप जाओगे उस दिन का जो रेट होगा, बट ध्यान रखना एक्सपोर्ट वाले केस में सोशल वेलफेयर सरचार्ज नहीं लगता और ना ही आईजीएसटी लगता है। तो एक्सपोर्ट वाले केस में तो सिंपल सी बात है, सिर्फ कस्टम ड्यूटी लगेगी अगर लगेगी तो, कोई भी सोशल वेलफेयर सरचार्ज की एप्लीकेबिलिटी एक्सपोर्ट वाले केस में नहीं आती, ठीक है। तो इस तरह से ये तो हमारा सेक्शन था जी। अब बच्चा कह रहा है सर ऐसे नहीं होगा काम। हम आपको एक बार ना फटाफट से बताना चाहते हैं कि आपने अभी तक हमें वैल्यूएशन में क्या बताया है, क्योंकि हमें इतना तो अंदर से लग चुका है चैप्टर मोस्ट इंपोर्टेंट है। हो सकता है वीडियो हमें दोबारा भी देखनी पड़े सर, उसमें आप बुरा मत मानना। मैं नहीं बुरा मानूंगा, मैं तो कहता हूं कि आप दोबारा देखो, क्योंकि चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है। आप एग्जाम में क्वेश्चन देखोगे ना, आपको फिर मेरा सेशन ध्यान आएगा विवेक सर ने बात सच्ची बोली थी। ठीक है जी। तो बच्चा कहता है सर एक बार ना हम दोबारा से रिवीजन करवाना चाहते हैं दस मिनट के अंदर, फिर आप हमें प्रैक्टिकल क्वेश्चन करवा देना, फिर जो इसके रूल्स हैं वो हमें बता देना। आओ जी, दस मिनट में रिवीजन मैं नहीं कराऊंगा, आप कराओगे। अब ये जो बच्चा सामने लेट के बैठा है जी, हाँ जी, आपको मैंने कल एक वीडियो बना के डाली थी कि लेट के मत पढ़ा करो, ये जो आप उल्टे सीधे ढंग से पढ़ते हो ना, आपको बहुत दिक्कत आने वाली है आगे रखकर, ये बात ध्यान देना। लो जी मुझे बताओ, आप ही बताओ जी, जो बच्चा लेट के पढ़ रहा था, बताओ जी। आ, यार सर ने क्या कराया था चैप्टर, भाई चैप्टर स्टार्ट कौन सा किया हुआ है, हैं? देखो चैप्टर नहीं पता, अरे यार वो लेट गया था तो आंख लग गई थी, आंख लग गई थी तो याद ही नहीं आ रहा, नालायक। आप साथ वाला बताओ जी, ये तो बच्चा नालायक है, साथ वाला बताओ। बच्चा कह रहा है सर आपने टॉपिक स्टार्ट हमें करवाया है वैल्यूएशन का, वैल्यूएशन के अंदर आपने कह रही वैल्यू निकालने के लिए सेक्शन 14 हमारा कस्टम में होता है, जैसे हमारा सेक्शन 15 जीएसटी में होता है, यहाँ हमारा सेक्शन 14 होता है सर। 15 जैसे जीएसटी में आपने बोला था 15 वन में 15 टू ऐड कर दो, 15 थ्री माइनस कर दो तो आपकी वैल्यू निकल के आती है। और अगर वैल्यू ना निकले 27 से लेकर 31 तक रूल होते हैं जीएसटी में, तो सर ये सारी बातें आपने हमें जीएसटी में बताई थी, बट वो हमारे किसी काम के नहीं है, अब हमें कस्टम पे ध्यान देना है। अरे क्या बात है सर, हाँ कस्टम पे ध्यान देना है, चलो बताओ तो सही फिर कस्टम में। सर कस्टम में सेक्शन 14 के ना दो सब सेक्शन होते हैं, 14 1 14 2। पहले हम 14 2 की बात कर लेते हैं। 14 2 टैरिफ वैल्यू है, अगर कुछ केस में गवर्नमेंट ने नोटिफाइड कर दी वैल्यू को तो उसी वैल्यू पर हमें रेट एप्लीकेबल करना है, वो हमारा 14 2 बन जाता है। सर 14 1 जो होता है ना, 14 1 हमारा होता है ट्रांजैक्शन वैल्यू का। तो गवर्नमेंट कहती है जो तुम्हारा प्राइस एक्चुअली प्राइस पेड और पेबल है उसी वैल्यू को हम तुम्हारी वैल्यू मान लेंगे। टोटल छह कंडीशन सेटिस्फाइड करनी है। पहली condition sir buyer seller related party ना हो, दूसरी कंडीशन प्राइस एक सोल कंसिडरेशन हो, और एक तीसरी कंडीशन सर आपने हमें बताई है उसमें चार कंडीशन है, रूल नंबर थ्री टू में ए बी सी डी चार कंडीशन है, वो एग्जीक्यूटिव वालों के काम की नहीं है, प्रोफेशनल वाले बच्चों का बाद में कराओगे, बट अभी हमें इतना ध्यान देना कि अगर ये छह कंडीशन सेटिस्फाइड हो जाती हैं तो ट्रांजेक्शन वैल्यू ही तुम्हारी वैल्यू बन जाती है। अब ये ट्रांजेक्शन वैल्यू जो मेरी वैल्यू बनी ना सर, इस वैल्यू में हमें कुछ एडजस्टमेंट भी करनी है, वो रूल नंबर टेन की करनी है। और रूल टेन के अंदर आपने बताया दो केस होते हैं, रूल नंबर टेन वन और रूल नंबर टेन टू। अब जब मैं टेन वन के पास गया उसमें काफी सारे खर्चे थे, उसने बोला कमीशन ऐड कर दो, ब्रोकरेज ऐड कर दो, बट बाइंग कमीशन ऐड मत करना। कह रहा कंटेनर की कॉस्ट ऐड कर दो बट ड्यूरेबल रिटर्नेबल है वो ऐड मत करना। कह रहा रॉयल्टी और लाइसेंस फीस ऐड कर दो, पैकिंग कॉस्ट आप ऐड यहाँ पे ऐड बैक कर दो। और उसने बोला फिर ऐसे कोई पेमेंट जो बायर ने पे की है इंटरेस्ट और फाइनेंशियल चार्जेस छोड़ के वो आप ऐड बैक कर दो, डिजाइनिंग और डेवलपमेंट कॉस्ट ऐड कर दो। ये सारी एडजस्टमेंट सर टेन वन की होती है। फिर टेन वन के एडजस्टमेंट करने के बाद सबसे मेन जो है ना सर वो आपका टेन टू है।
सर आपने टेन टू में समझाया कि जो हमारा एक्सपोर्टर है उस प्रीमाइसिस से लेकर जो इंडिया का पोर्ट है वहां तक जाने तक के बीच में जो भी खर्चे होंगे ना वो सारे हमें ऐड करने होते हैं। अब सर सारे खर्चों को इन्होंने बाइफरकेट किए टोटल सात सात कैटेगरी के अंदर बाइफरकेट किए है, जिसको हम दो पार्ट्स बना के चलेंगे, छह खर्चे हम अलग करेंगे, एक खर्चा हम अलग करेंगे। वेरी गुड यार, कमाल कर दिया आपने, I am very proud of you. आगे बोलते रहो बोलते रहो, मजा आ रहा है मुझे। सर छह खर्चे जो होते हैं वो हमारे, हमारे होते हैं ट्रांसपोर्टेशन, हमारा होता है handling charges, loading charges, unloading charges और शिप डैमरेज चार्जेस और लाइटरेज चार्जेस, ये हमारे छह खर्चे होते हैं। और फिर सातवां हमारा इंश्योरेंस होता है सर। अब सर जो ये छह खर्चे होते हैं ना, इसमें भी ना आपको कुछ बातें देखनी पड़ेंगी। अब जो सर ये छह खर्चे हैं, अब ये छह खर्चे यहाँ पर भी हो सकते हैं, वहां पर भी हो सकते हैं, बट इतना ध्यान देना सर कि जब ये वेसल यहाँ पहुंच जाएगा उसके बाद के जो अनलोडिंग खर्चे होंगे ना, बस वो गलती से ऐड मत कर देना, क्योंकि विवेक सर ने मना किया। ओके अच्छा, फिर सर एक बात और ध्यान देना, अब ये सामान बाहर से वेसल से आया, ये सामान बाहर से व्हीकल से आया, तो उस केस में ट्रीटमेंट अलग करना इन छह का, और अगर ये बाय एयर के थ्रू आया तो ट्रीटमेंट अलग करना। मैंने कहा ऐसा क्यों? कहता सर अगर ये वेसल व्हीकल से आएगा ना और इन छह की एक्चुअल कॉस्ट पता है फिर तो एक्चुअल ही लोगे चाहे जितना मर्जी हो, और अगर नहीं पता फिर जो तुम्हारी एफओबी वैल्यू निकल के आ रही है टेन वन की एडजस्टमेंट करने के बाद उसका सर फिर ट्वेंटी परसेंट ले लेना सर। बट अगर बाय एयर का रूट के थ्रू आ रहे हो ना, अगर ये कॉस्ट एक्चुअल पता है तो एक्चुअल, बट यहां पे कैप है कि एक्चुअल जो है वो आपके ट्वेंटी परसेंट एफओबी से ज्यादा ना हो। मतलब गवर्नमेंट कह रही है एयर वाले केस में एक्चुअल पता है तो एक्चुअल और twenty percent FOB whichever is less, और अगर एक्चुअल नहीं पता फिर तो बात ही खत्म हो गई, फिर एफओबी का ट्वेंटी परसेंट ले लेना है। सर ये सारी बातें इन छह खर्चों की है। इंश्योरेंस वाले केस में सर आपने हमें बताया था किसी भी रूट से आओ, किसी भी रूट से आओ, अगर एक्चुअल पता है तो एक्चुअल लेंगे, नहीं पता तो एफओबी का one point one two five percent हम यहाँ पे लेंगे। सर ये बात आपने बोली है। सर ये सारी एडजस्टमेंट हो गई टेन टू की। अब सर ये एडजस्टमेंट करने के बाद ना आपने हमें एक फॉर्मेट बताया कि प्रैक्टिकल क्वेश्चन हम कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो वही हम फोर्टीन वन की वैल्यू लिख लेंगे, फिर टेन वन के सारे खर्चे ऐड कर देंगे तो हमारी एफओबी आएगी आफ्टर टेन वन। फिर टेन वन के बाद हम उसमें टेन टू ऐड करेंगे, टेन टू में तो वही छह खर्चे और फिर हमारा कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस, ये ऐड करने के बाद हमारी सीआईएफ आएगी सर। अब ये सीआईएफ जो होगी सर ये ना फॉरेन करेंसी में होगी। फॉरेन करेंसी को इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करना है, इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करने के लिए हमें रेट ऑफ एक्सचेंज चाहिए। सर रेट ऑफ एक्सचेंज ना आपने बोला दो तरह के होते हैं, reserve bank of India, CBIC. हमारे ड्यूटी निकालने के लिए सीबीआईसी का रेट लेंगे उस दिन का जिस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल की होगी होम कंजम्पशन की, उस दिन का रेट लेना है। सर अब जब ये मल्टीप्लाई करोगे तो आपकी वैल्यू आईएनआर में आ जाएगी। अब इस आईएनआर की वैल्यू पर हमें ड्यूटी निकालनी है। अब ड्यूटी किस दिन का रेट लेंगे तो सर डेट ऑफ अराइवल या एंट्री इनवर्ड, और जिस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल की, इन दोनों में से जो भी लेटर डेट होगी ना उसका आप रेट उठा लोगे।
और उस रेट से आप मल्टीप्लाई कर दोगे basic custom duty, social welfare surcharge लगेगा 10% बेसिक कस्टम ड्यूटी का, और आईजीएसटी जो होगा ना वो टोटल वैल्यू की लगेगी। टोटल वैल्यू मींस जो भी आपकी असेसेबल वैल्यू है प्लस में बीसीडी प्लस में सोशल वेलफेयर सरचार्ज, इसको निकालने के बाद जो वैल्यू आएगी उसका आईजीएसटी लगेगा, और जिस वैल्यू का आईजीएसटी लगेगा उसी वैल्यू का सर कंपनसेशन सेस लगेगा अगर क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो ये सारी बातें सर आपने हमें बताई है। कमाल कर दिया यार, एक बार इस बच्चे के लिए क्लैपिंग होनी चाहिए मेरी तरफ से, ऐसे हैट्स ऑफ। वाकई आपने कमाल कर दिया। 10 मिनट में जो आपने मुझे रिवीजन करा दी ना सर, मेरा कॉन्फिडेंस थोड़ा और बिल्डअप हो गया कि आपको कुछ समझ में आ रहा है। ठीक है जी, अब यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं है, यहां तक बातें समझ में आई हैं। अभी घबराना मत, अभी ये मत सोचना कि ओए होए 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 कैसे सोल्व होंगे। अभी हम क्वेश्चन करेंगे, उससे थोड़ा और कॉन्फिडेंस आएगा, और जब फिर ये सेशन खत्म होने के बाद हम प्रैक्टिकल क्वेश्चन के सेशन करेंगे उसमें जबरदस्त कॉन्फिडेंस आएगा। आओ जी मैं आपको क्वेश्चन दिखा ही दूं। चलो सबसे पहला क्वेश्चन जो हम कर रहे हैं, ये क्वेश्चन नंबर 1 आपके सामने है। आप मुझे सोल्व करके दिखाओ जी। अब तो मैं चाहता हूं कि आप सोल्व करके बताओ। एग्जीक्यूटिव वाले बच्चे भी सोल्व करेंगे, प्रोफेशनल वाले बच्चे भी सोल्व करेंगे, दोनों सोल्व करेंगे। एग्जी वाले बच्चे मत सोचें एमसीक्यूज में इतना बड़ा क्वेश्चन कैसे बनेगा, इंस्टीट्यूट है सर कुछ नहीं पता, भला है बुरा है जैसा भी है, मेरा पति मेरा देवता है, सिंपल सी बात ये है। बताओ जी फटाफट से। Use information appended below the find out the assessable value. वो कह रहे हैं cost of machine at factory of the US exporter, मतलब एक्स फैक्ट्री प्राइस। यहां का प्राइस दिया हुआ है जी सत्रह पांच सौ, बहुत बढ़िया। Transportation charges from the said factory until the sea port of the outward shipment, यहां से यहां तक जाने के ट्रांसपोर्टेशन खर्चे दिए हुए, एक्चुअल दिए हुए हैं, तो एक्चुअल ले लेंगे 2500। हैंडलिंग चार्जेस ये भी लेंगे। उसके बाद बाइंग कमीशन, ना जी ना, बाइंग कमीशन नहीं लेना, मैंने बड़े बड़े शब्दों में लिखा था एक्सेप्ट बाइंग कमीशन, तो बाइंग कमीशन नहीं लेना। उसके बाद freight charges until the Indian port, अब सोच के बोला freight charges until the Indian port, मतलब ये वाले फ्रेट चार्जेस, अब ये भी एक्चुअल हमें दिए हुए हैं तो भैया एक्चुअल दियो ले लेंगे, क्योंकि अगर एक्चुअल नहीं दिए होते ना, अगर एक्चुअल नहीं दिए होते फिर हम 20% ऑफ एफओबी लेते, बट अगर एक्चुअल दिए हैं तो एक्चुअल लेके चलेंगे। टोटल करो सत्रह पाँच सौ प्लस में पच्चीस सौ प्लस में दो सौ प्लस में पच्चीस सौ, तो भैया ये आ गया बाईस हजार सात सौ, बाईस हजार सात सौ, ठीक है जी। अच्छा अब यहाँ पे इंश्योरेंस चार्जेस देखो जी, इंश्योरेंस चार्जेस आपको दिए नहीं हुए पूरे, उसमें देख लो इंश्योरेंस चार्जेस दिए नहीं हुए जी। अब अगर इंश्योरेंस चार्जेस नहीं दिए हुए तो हम क्या लेते हैं 1.125% ऑफ एफओबी। अब एफओबी कैसे निकलेगी, सत्रह पाँच सौ एक्स फैक्ट्री प्राइस प्लस में ये वाली ट्रांसपोर्टेशन 2500 प्लस में हैंडलिंग खर्चे, अब ये 20,200 निकल के आ गया, ये बीस दो सौ आ गया ना। अब ये मेरी एफओबी आ गई, इस एफओबी का 1.125% निकाल लो। अगर मैं बीस दो सौ का 1.125% निकालूंगा तो मेरा दो सौ सत्ताईस रुपये पच्चीस पैसे आ जाएगा जी। इन्होंने 25 पैसे को इग्नोर कर दिया तो दो सौ सत्ताईस प्लस में पच्चीस सौ ट्रांसपोर्टेशन प्लस में बीस दो सौ, तो मेरी सी आई वैल्यू आ गई बाईस हजार नौ सौ सत्ताईस रुपये और मुझे रेट दिया sixty three point eight four का ये रेट एक्सचेंज दिया हुआ है, तो चौदह लाख तिरसठ हजार, चौदह लाख तिरसठ हजार छः सौ साठ रुपये ये मेरी असेसेबल वैल्यू आ गई जी। ये देखो, ये है, बताओ क्वेश्चन में है क्या? मतलब बच्चा कहता है यार क्वेश्चन बड़ा मुश्किल आ रहा है, मुझे समझ नहीं आ रहा क्वेश्चन में है क्या। अगर आपको यकीन नहीं होता ना, मेरे ऊपर यकीन नहीं होता, अपने पेपर उठा के देख लेना सर, इसी तरह के ही क्वेश्चन बनते हैं, फिगर की हेर फेर होती है और कुछ नहीं होता, कॉन्सेप्ट सारे वही होते हैं। आपको एग्जाम के भी दिखाऊंगा ना, आप कहोगे ना सर ये तो आसान है, आपको एग्जाम का भी दिखा दूंगा मैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैं दोबारा बोल रहा हूँ जी, सत्रह पाँच सौ ये यहाँ का प्राइस, यहाँ से यहाँ तक की ट्रांसपोर्टेशन ऐड कर दी, आप सब जानते हो करेंगे, फिर ये दो सौ ऐड कर दिया। अब यहाँ पे हमारी एफ ओ बी आ गई, यहाँ पे हमारी एफ ओ बी आती है ना, अभी एफ ओ बी का one point one two five percent insurance और ट्रांसपोर्टेशन तो हमें दी हुई है, तो एक्चुअल हमें दिया है वो हमें नहीं पता, उसका वन पॉइंट वन टू फाइव ले लिया। अब ये मेरा सी आई वैल्यू आ गई। अब सी आई एफ वैल्यू को अगर मुझे इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करना है, रेट ऑफ एक्सचेंज चाहिए, उसने मुझे एक ही दिया है तो वही मैं ले लूंगा। रेट ऑफ एक्सचेंज से मल्टीप्लाई किया, I N R के अंदर वैल्यू आ गई, ये मेरी वैल्यू आ गई, उसने मुझसे वैल्यू ही तो पूछी है। बताओ ये क्वेश्चन क्या मुश्किल है जी। अब अगर एक्सी में एक नंबर का बन गया तो भी बिल्कुल गिरा हुआ है, और अगर प्रोफेशनल के अंदर पांच नंबर का बन गया तो भी बिल्कुल गिरा हुआ है। बच्चा कह रहा है हमें क्वेश्चन और चाहिए, हमें क्वेश्चन और दो, हम अनशन करेंगे। ओ माय गॉड, एक क्वेश्चन और ले लो जी, एक क्वेश्चन और लो। अब जिसमें ड्यूटी निकालनी है, इसमें हमें निकालनी है ड्यूटी, उसमें हमने निकाली वैल्यू, इसमें निकालनी है ड्यूटी। फिर एक क्वेश्चन दूंगा वैल्यू निकालने का, फिर एक क्वेश्चन दूंगा वैल्यू निकालने का, फिर हम क्वेश्चन और नहीं करेंगे इस सेशन में, फिर बाकी हम क्वेश्चन करेंगे बाद में। और ये क्वेश्चन आपके मॉड्यूल के हैं जी, आपके इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल ही मैंने ओपन किया हुआ है, उसके मॉड्यूल के ही क्वेश्चन, ताकि ना कुछ बच्चों को लगता है कि मॉड्यूल वाले क्वेश्चन सोल्व भी नहीं होते। आपको मैं दिखा दूं क्वेश्चन है क्या, देख लो जी। X Y Z import pan masala into India and C I F value दे रखी है पांच सौ रुपये, सी I F value निकाल के ही दे दी है। रेट दिया हुआ है कस्टम ड्यूटी का thirty seven point five, I G S T अट्ठाईस परसेंट है, कंपनसेशन सेस साठ परसेंट है। तो बताओ जी उसने इंपोर्ट ड्यूटी कितनी आ गई? पहले तो बताओ जी पाँच सौ, अब इस पाँच सौ का थर्टी सेवन पॉइंट फाइव निकालोगे तो पाँच सौ का थर्टी सेवन पॉइंट फाइव आ गया वन एटी सेवन पॉइंट फाइव, मतलब वन एटी एट इन्होंने यहाँ पे कर दिया। उसके बाद social welfare surcharge, sir question में दिया नहीं होगा, लगाना पड़ेगा आपको। मैंने याद करो इनकम टैक्स के अंदर भी कहा था कि हेल्थ एंड एजुकेशन सेस वो तो हर केस में लगता है ना, तो सोशल वेलफेयर सरचार्ज भी हर केस में लगता है। It means अगर क्वेश्चन में नहीं भी कहा, क्योंकि ना प्रॉब्लम पता क्या है, आप भूल जाओगे, आपको लगेगा बेसिक कस्टम ड्यूटी, आईजीएसटी और ये वाला सेस, आप सोशल वेलफेयर भूल जाओगे, एग्जाम में बटेगा काटा और आपका आंसर मैच नहीं करेगा। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे लगाओगे सोशल वेलफेयर सरचार्ज किसका, बेसिक कस्टम ड्यूटी का, तो वो हमारी इतनी है, इसका टेन परसेंट आ गया एटीन पॉइंट एट। अब फिर इन सबको ऐड कर दिया आपने, इन सबको ऐड कर दिया पाँच सौ प्लस में 188, 18.8, तो ये आ गया 706.880। अब जो हमें आईजीएसटी लगाना है ना, तो आईजीएसटी हमें किसका निकालना है, इस टोटल वैल्यू का। आपको मैंने पहले भी कहा था आईजीएसटी हम किसका निकालते हैं, वैल्यू प्लस में बेसिक कस्टम ड्यूटी प्लस में सोशल वेलफेयर सरचार्ज, जो टोटल वैल्यू निकल के आ रही है उसका हम आईजीएसटी निकालते हैं। तो आईजीएसटी का रेट है 28, तो इसका 28% निकाल लो। अब अगर मैं इसका 28% निकालता हूं तो 197.90, देखो ये आ गया। और जो कंपनसेशन सेस है, अपने आप बोल देना, अब कंपनसेशन सेस निकालने के लिए कि हम आईजीएसटी भी ऐड करेंगे? बच्चा कह रहे हैं हाँ। मतलब को डॉक्टर ने जवाब दे दिया मुझे ज्यादा बोलने से, कह रहा अगर गले से प्यार है थोड़ा कम बोला करो। और बच्चा यहाँ पे कह रहा है हाँ ऐड करेंगे। अभी मैंने 5 बार बुलवाया था जिस वैल्यू का आईजीएसटी उस वैल्यू का सेस। आप कहाँ थे सर? हमें लग रहा था आप ऐसे बुलवा रहे हो, हमें क्या पता कि इतना फर्क पड़ेगा। मैंने अभी आपको बताया भी था कि जिस वैल्यू का आईजीएसटी लगेगा उसी वैल्यू का सेस लगेगा। अब देखो आईजीएसटी मैंने निकाला इस वैल्यू का ना, तो इसी वैल्यू का 60% जो है मेरा सेस आएगा। तो अगर मैं 706.80 का 60% निकालता हूं तो मेरा आ रहा है जी 424.8, देखो वही आ गया। अब मेरी कस्टम ड्यूटी कितनी आएगी, एक तो बेसिक कस्टम ड्यूटी, एक सोशल वेलफेयर सरचार्ज और एक मेरा आईजीएसटी और एक मेरा सेस। अगर मैं इन चारों को ऐड कर दूंगा तो ये मेरी यहाँ पे निकल के आ गई है custom duty total, A B C D, ये लो जी, ये निकल के आ गई। और वैल्यू कितनी आ गई, इस 500 में ऐड कर दोगे तो इतनी मेरी वैल्यू आ जाएगी। बताओ क्वेश्चन में है क्या? जिसको डाउट है वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में डाल देना, अभी मत डालना बीच में बिल्कुल भी। जिसको डाउट है वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में डालना, मैं एक बार कमेंट बॉक्स पढ़ लूंगा। वैसे उम्मीद करूंगा डाउट होना नहीं चाहिए आपको, क्योंकि इसमें कुछ है भी नहीं, ठीक है। बट अगर फिर भी डाउट है तो वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में डाल देना, उसको हम डिस्कस कर लेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर, ठीक है जी। अब एक क्वेश्चन मैं और दे रहा हूं जी यहाँ पे, एक क्वेश्चन फटाफट से लो जी, एक क्वेश्चन ये लो, एक क्वेश्चन है ये वाला, ये लो जी, ये क्वेश्चन है। आओ जी मैं भी साथ साथ करता हूँ। Cost of the machine at the factory of the exporter, factory of the exporter मतलब वही एक्स फैक्ट्री प्राइस, तो भैया 20,000 ठीक है। Transport charges from the factory of exporter to the port of shipment, मतलब वही जो भी हमने क्वेश्चन मॉड्यूल में से किया, यहां से लेके यहां तक ट्रांसपोर्टेशन, ये एड बैक कर देंगे। हैंडलिंग चार्जेस ये एड बैक कर देंगे। बाइंग कमीशन ना जी ना, ये एड बैक नहीं करेंगे। और फ्रेट चार्जेस 2000 दिए हुए हैं। अब यहाँ पे एक पॉइंट और है, इंश्योरेंस चार्जेस असर्टेनेबल नहीं है, 1.125%। और वो कह रहे हैं design and engineering work undertaken for the machine, याद करो 5000, क्या ये ऐड करेंगे नहीं करेंगे? यस करेंगे। डिजाइनिंग कॉस्ट मैंने कहा था ऐड करते हैं।
उसके बाद unloading and handling charges paid at the place of importation, अपने आप बोल देना जी, ये to the place of importation नहीं है, at the place of importation. It means unloading खर्चे कौन से हैं कि जब यहां पे वेसल पहुंच गया, जब यहां वेसल पहुंच गया, उस वेसल से सामान उतारने के लिए जो अनलोडिंग खर्चे हुए हैं उस पोर्ट पर, तो वो हमें ऐड नहीं करने होते, गलती से भी यहां पे ऐड मत कर लेना। उसके बाद transportation charges from Mumbai to Cochin, भैया क्यों ऐड करेंगे, ये तो इंडिया के ही है। आपको मैंने पहले भी कहा था इस पोर्ट तक के खर्चे ऐड करने हैं, इस पोर्ट तक के। इस पोर्ट पे अगर सामान आ गया, इसके बाद के जो भी आपने खर्चे किए होंगे वो मेरे किसी काम के नहीं है, इस पोर्ट पे आने तक के जो भी खर्चे होंगे वो मेरे काम के हैं। तो it means ये दोनों खर्चे कंफ्यूज करने के लिए दिए हैं। हे भगवान, हमें कंफ्यूज क्यों कर रहे हो, हमने अभी अभी रिवीजन की है, हमें सारा पता ये वाले खर्चे किसी काम के नहीं है, इसको मैं काट रहा हूँ। वेरी गुड। अब यहाँ पे देख लो जी, ये बीस हजार, एक हजार हो गया, हैंडलिंग चार्ज सौ हो गया, डिजाइनिंग चार्ज पांच हजार हो गया, ये टोटल कितना हो गया छब्बीस हजार एक सौ। उसके बाद फ्रेट चार्ज हमें एक्चुअल पता ही है, तो अगर एक्चुअल पता है तो फिर एक्चुअली ले लेंगे दो हजार। अब इंश्योरेंस नहीं पता तो one point one two five percent of F O B, तो अगर one point one two five percent अगर मैं लूंगा छब्बीस एक सौ का, तो ये आएगा जी दो सौ तिरानवे रुपये तिरसठ तिरसठ, ये निकल के आ गया। अब यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन देखो, मुंबई टू कोचिन मुझे नहीं लेना, बाइंग कमीशन मुझे नहीं लेना, ठीक है जी। अब यहाँ पे आपकी वैल्यू आ गई है, अनलोडिंग खर्चे वही देखो at the place of importation नहीं लेने, क्योंकि अनलोडिंग खर्चे मैं नहीं लेता। तो ये मेरी सी आई वैल्यू निकल के आ गई जी। सी आई वैल्यू कैसे निकल के आई, छब्बीस एक सौ प्लस में दो हज़ार ये प्लस में two ninety three point six three, तो ये आ गया अट्ठाईस हज़ार तीन सौ तिरानवे रुपये तिरसठ पैसे, ये आ गया जी। अब इसमें रेट ऑफ एक्सचेंज आपको दिया हुआ था साठ, तो अगर मैं इसको साठ से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये आ गया सत्रह लाख तीन हजार छह सौ अठारह रुपये, सत्रह लाख तीन हजार छह सौ अठारह रुपये ये आपका निकल के आ गया असेसिबल वैल्यू। ये देखो जी। अच्छा, ये नोट्स ना मेरे हैं, ये नोट्स मेरे हैं, इसको मैं TELEGRAM चैनल पे डाल दूंगा। अमेंडमेंट के नोट्स है कस्टम के, जिसके अंदर जब टेन रूल टेन टू चेंज हुआ था ना, तो पूरी अमेंडमेंट मैंने इसके अंदर बनाई थी विद क्वेश्चंस। तो मैं अपने TELEGRAM चैनल पे ये डाल दूंगा, बट बाकी नोट्स आपको हाथ से बनाने पड़ेंगे। बार बार नोट्स मत मांगो सर, आपको मैंने पहले भी कहा थोड़ा सा हार्डवर्क आपको भी करना है, उम्मीद करूंगा इतना हार्डवर्क आप कर सकते हो, ठीक है। तो अब जाके तीन क्वेश्चन एक बार दोबारा देख लो जी, एक बार दोबारा देख लो, मैं दोबारा समझा रहा हूं सर, सिर्फ दो मिनट लूंगा। ये एक्स फैक्ट्री प्राइस हो गया, इसमें ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस ये वाले, ये वाले ट्रांसपोर्टेशन है, ये ऐड करेंगे, हैंडलिंग चार्जेस ये वाले हैं, बाइंग कमीशन नहीं लेते, फ्रेट चार्जेस ये वाले, तो ये तो एफओबी के बाद लेंगे, पहले एफओबी निकालनी है, उसके बाद एक्चुअल इंश्योरेंस वो पता नहीं, और ये जो डिजाइन है ये तो रूल टेन वन के एडजस्टमेंट है, तो टेन वन के एडजस्टमेंट तो पहले होती है ना, इसको करने के बाद ही तो एफओबी आती है, और फिर जो एफओबी आएगी उसका one point one two five percent लेंगे, और फिर हम फ्रेट ऐड करेंगे टेन टू, तो ये जो है ये टेन टू है, और ये जो है ये भी आपका टेन टू है, ठीक है जी। तो इसको ऐड कर देंगे और फिर आपकी जो वैल्यू निकल के आएगी सी I F value, उसको इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करके आपकी वैल्यू आ जाएगी।
ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन सर, इसका आंसर दिया हुआ आपके सामने है। ठीक है, इसमें फिर भी कोई डाउट हो दोबारा से मुझसे पूछ लेना कि सर ये वाला डाउट है मुझे समझ नहीं आ रहा, मैं आपको बता दूंगा। बट अगेन मेरे अकॉर्डिंग तो डाउट होना नहीं चाहिए क्योंकि इसके अंदर कुछ खास है भी नहीं, सिंपल से क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन ही आपके एग्जाम के अंदर बनते हैं। बच्चा कह रहा है वो तो आप क्वेश्चन दिखा नहीं रहे जो आपने कहा था दो डेट दी होती हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया वाला भी रेट दिया होता है। टेंशन मत लो, आपको मैं दिखाऊं, ये देखो सीबीएसई का रेट दिया हुआ है, अब यहाँ सीबीआईसी आएगा और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का रेट दिया हुआ है, कंफ्यूज कर दिया कौन सा लूं। उसके बाद देखो अभी और कंफ्यूजन देखो, अराइवल की डेट दी हुई है, बिल ऑफ एंट्री की डेट दी हुई है, दोनों डेट दी हुई है, तो रेट किस दिन का लूं, कंफ्यूज कर दिया। तो इस तरह से वो कंफ्यूज करेंगे जो क्वेश्चन हमें आगे जाके प्रैक्टिस करने हैं। तो टेंशन मत लो सर, आपको मैंने बोला ना कि अगर मैं बैठा हूं ना, आप अपनी टेंशन छोड़ दो, मैं बढ़िया तरीके से करवा दूंगा। आपका बस एक काम है रिवीजन करना, मैक्सिमम शेयर करना बस। ठीक है जी, चलो तो अब जाके हमारे सेक्शन तो पूरे कंप्लीट हो गए हैं, अब हमारे रह गए रूल्स। अब एक बार फटाफट से रूल्स पे आ रहा हूं क्योंकि रूल्स ज्यादा नहीं है, उसमें सिर्फ हमारे मैक्सिमम पांच मिनट लगेंगे और रूल्स इतने इंपॉर्टेंट भी नहीं है, चाहे वो एग्जी वाला बच्चा हो चाहे प्रोफेशनल वाला बच्चा हो। क्वेश्चन बनेगा, थियोरेटिकल बनेगा, प्रोफेशनल वाले बच्चों के एग्जाम में तो वो एक बार रीड कर सकते हैं, एग्जी वाले बच्चों के एग्जाम में चांसेस कम है, बट वो हर रूल नंबर पूछ सकते हैं कि रूल नंबर बता दो। इधर सुना ध्यान से, अब अगर मैं रूल की बात करता हूं ना, तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, वैल्यू तुम्हारी सेक्शन में निकल के आएगी और क्वेश्चन सेक्शन का ही बनेगा, बट अगर वो कंडीशन तुम सेटिस्फाइड नहीं करोगे तो रूल्स के पास जाना पड़ेगा। अब जब मैं रूल्स के पास आया तो मैंने रूल से पूछा, मैंने कहा रूल, उसने कहा हाँ। मैं कहा यार मुझे ना ये समझ नहीं आ रहा कि मैं वैल्यू कैसे निकालूं। तो उसने कहा देख भाई कि रूल नंबर फोर से लेके नाइन तक रूल हैं और ये सारे रूल ना तुझे सीक्वेंस में ही फॉलो करने हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि तू रूल नंबर सिक्स के पास पहले जाएगा, फिर सेवन के पास जाएगा, फिर फोर के पास आएगा, ना ना, सबसे पहले तू फोर के पास आ, फिर फाइव के पास जा, फिर सिक्स को देख, फिर सेवन को देख, फिर एट को देख, फिर नाइन को देख, ये सीक्वेंस है। इट मीन्स यही सीक्वेंस फॉलो करना पड़ेगा रूल्स का अगर तुम्हें कस्टम के अंदर वैल्यू निकालनी है। बस ये बात ध्यान देना। तो सबसे पहला रूल नंबर फोर और फाइव ये बात कहता है विवेक, अगर तेरी वैल्यू सेक्शन में कैलकुलेट नहीं हो रही ना, तो तू ये देख ऐसा ही कोई आइडेंटिकल गुड्स किसी ने पहले भी तो इंपोर्ट किया होगा, ऐसा ही कोई आइडेंटिकल गुड्स जिस टाइम तूने इंपोर्ट किया उसी टाइम पर किसी और ने भी तो इंपोर्ट किया होगा, या थोड़े टाइम आगे पीछे किसी ने और ने इंपोर्ट किया होगा, सेम क्वांटिटी इंपोर्ट की होगी। तो भैया अगर सब कुछ ऑलमोस्ट सेम है उस पर्सन का, तो उस पर्सन की जो वैल्यू है उसी वैल्यू को तो अपनी वैल्यू बना ले। बच्चा कह रहा है बात तो सही है सर, एक बात सोचना, अगर मान लो मैंने एक कैलकुलेटर बाहर से इंपोर्ट किया और दूसरे पर्सन ने भी कैलकुलेटर इंपोर्ट किया, मेरी वैल्यू सेक्शन में नहीं निकल के आ रही, ठीक है, उसकी वैल्यू अकॉर्डिंगली निकल के आ रही है, तो उसकी वैल्यू को गवर्नमेंट कहते हैं तो अपनी वैल्यू मान ले, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
तो यहाँ पे देखो गवर्नमेंट ने क्या बोला, आइडेंटिकल गुड्स, और इसको बोलते हैं कंपैरिजन मेथड और सिमिलर गुड्स। देखो क्या लिखा है, इस केस में वैल्यू कैसे निकलेगी, if value of imported goods not ascertainable, आपकी वैल्यू नहीं निकल के आ रही सेक्शंस में जो भी हम ऊपर पढ़ के आए हैं, then the value of identical और similar goods is considered subject to condition. Identical goods और सिमिलर गुड्स की वैल्यू हम कंसीडर कर लेंगे, बट कुछ कंडीशन है। पहली condition, imported goods, sorry identical goods और similar goods imported at और अबाउट सेम टाइम। आपने सेम टाइम पे इंपोर्ट किया हो या आगे पीछे किसी ने इंपोर्ट किया हो। Identical goods, similar goods imported substantial same quantity and commercial level, quantity भी ऑलमोस्ट सेम और कमर्शियल लेवल भी ऑलमोस्ट सेम हो। If two और more transaction value of identical और similar goods the lowest will be consider. अगर दो या उससे ज्यादा वैल्यू दी हुई है तो जो भी आपकी लोवेस्ट वैल्यू होगी ना, उस वैल्यू को तुम कंसीडर करना, बस ये बात ध्यान देना, ठीक है जी। तो प्रोफेशनल वाले बच्चों के एग्जाम में जब थ्योरेटिकल क्वेश्चन बनेगा तो ये पॉइंट्स आप लिख के आओगे। एग्जी वालों के एग्जाम में क्वेश्चन ये बन सकता है कि अगर तुम्हारी तीन वैल्यू है, उन तीन में से कौन सी वैल्यू तुम लोगे as per rule number four and five, तो जो तुम्हारी लोवेस्ट वैल्यू होगी ना, उस वैल्यू को तुम बेस बना के आओगे, ठीक है। तो एक थ्योरेटिकल रूल है, इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं है, ये ऐड करो वो ऐड करो, ये करना है वो करना है, जो भी हम सारी बातें करके आए हैं वो सारी बातें बस सेक्शन की हैं। तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन जो है वो सेक्शन के ही बनेंगे, थ्योरी बेस्ड जो क्वेश्चन बनेगा वो रूल्स का बन जाएगा। उसके बाद देखो बच्चा कह रहा है सर मान लो आइडेंटिकल कोई गुड्स नहीं है, सिमिलर कोई गुड्स नहीं है, तो फोर और फाइव गए। अब जब मैं सिक्स के पास आता हूं ना, तो सिक्स सिर्फ इतनी बात बोलता है कि तुम सेवन से पहले एट पढ़ सकते हो, बस। देखो तभी मैंने सिक्स लिखा नहीं है क्योंकि सिक्स वैल्यू बताता ही नहीं है। सिक्स ये बात बोलता है कि तुम सेवन से पहले एट पढ़ सकते हो अगर तुम्हें पढ़ना है, नहीं तो सेवन पढ़ लो फिर एट पढ़ लो, अगर तुम्हें सेवन से पहले एट पढ़ना है कोई दिक्कत नहीं। तो एक बार चेक करो, रूल नंबर सेवन हमारा है डिडक्टिव वैल्यू। डिडक्टिव वैल्यू का मतलब ये है, अब जैसे मान लो ये इंडिया की बेसलाइन है और ये आपका फॉरेन पोर्ट है। अब यहां से जब कोई सामान इंडिया में आया तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, उसकी वैल्यू निकाल सेक्शन फोर्टीन के अंदर। मैंने कहा वहां वैल्यू निकल के आनी रही। गवर्नमेंट ने कहा रूल नंबर फोर फाइव के पास जा, आइडेंटिकल सिमिलर गुड्स की वैल्यू निकाल ले। मैं कहा जी नहीं निकल के आ रही। गवर्नमेंट ने कहा फिर तूने कभी पहले ये सामान मंगाया होगा और वो सामान तेरा इंडिया में बिक रहा होगा, तो जितने का वो इंडिया में बिक रहा है ना उससे तो रिवर्स कैलकुलेशन करके तो इस पॉइंट पर आ जा। मैं कहा नहीं आया, मतलब समझा नहीं, आप कहना क्या चाह रहे हो? गवर्नमेंट कह रही विवेक कि जब तेर, जब तूने कोई सामान सिमिलर आइडेंटिकल किसी ने इंपोर्ट नहीं किया तो फिर वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी ना, ये तो है नहीं वैल्यू निकालें क्योंकि सेक्शन में निकल के नहीं आ रही, रूल फोर फाइव लग नहीं रहा। तो उस केस में हम क्या करें कि उस केस में जो ये सामान तूने पहले कभी इंपोर्ट किया वो सामान इंडिया में बिक रहा होगा, और वो सामान का इंडिया में जो प्राइस है उस प्राइस पे तो कस्टम ड्यूटी लगा नहीं सकते, क्योंकि वो प्राइस तो इंडिया का है। और हम कस्टम ड्यूटी लगाते हैं यहां जो वैल्यू होती है, सीआईएफ वैल्यू जो होती है, उस वैल्यू पर लगाते हैं। अब इस वैल्यू से इस वैल्यू पर आने के लिए तो हमें कुछ माइनस करना पड़ेगा ना, तो इसको बोलते हैं डिडक्टिव वैल्यू। नाम से ही लग रहा है डिडक्शन होगी, डिडक्शन। देखो जी, unit price in India, India में उसका क्या प्राइस है वो आपको दिया होगा, अगर क्वेश्चन बनेगा प्रैक्टिकल नहीं तो नहीं बनेगा। माइनस में कमीशन प्रॉफिट, अगर कोई प्रॉफिट कमाया वो माइनस कर दो। ट्रांसपोर्टेशन इंश्योरेंस कॉस्ट माइनस कर दो। ट्रांसपोर्टेशन इंश्योरेंस ध्यान रखना ये रास्ते वाली नहीं सर, इसके बीच में ट्रांसपोर्टेशन, क्योंकि ना यहां से यहां जाना मुझे, अगर यहां से यहां होता फिर तो मैं वैल्यू निकाल ही लेता। ट्रांसपोर्टेशन इंश्योरेंस, फिर उसके बाद कस्टम ड्यूटी और अदर टैक्स, अगर कोई कस्टम ड्यूटी इस पर पहले लगी थी, अदर टैक्स कोई लगे थे वो माइनस कर दो, एंड कॉस्ट ऑफ प्रोसेसिंग ये माइनस कर दो। इसको माइनस करने के बाद जो वैल्यू निकल के आएगी इस वैल्यू पर कस्टम ड्यूटी लगेगी। सर क्या ये हमारे एग्जाम में प्रैक्टिकल क्वेश्चन बन सकते हैं? नहीं, क्योंकि जब भी आपकी वैल्यू रूल्स के अंदर कैलकुलेट होती है तो काफी सारी प्रैक्टिकल बातें और होती हैं जो हमें कंसीडर करनी पड़ती हैं, ठीक है ना। बट आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारे रूल है उसके अंदर क्या लिखा हुआ है। तो फोर फाइव ने बोला सिमिलर को देख लो, आइडेंटिकल को देख लो। सिक्स ने बोला सेवन से पहले, एट से पहले सेवन देख सकते, सॉरी सेवन से पहले एट देख सकते हो। बट सेवन ये बात कहता है कि भैया अगर तुम्हारी वैल्यू इस तरह से निकल के नहीं आ रही ना, तो फिर तुम बैक कैलकुलेशन कर लो कि जो तुम्हारा इंडिया में प्राइस है उसमें से ये वाले खर्चे माइनस करने के बाद फिर जो वैल्यू आएगी वो वैल्यू तुम्हारी वैल्यू जो होगी वो यहाँ की वैल्यू होगी, और इस वैल्यू पर तुम क्या लगा दोगे, आप कस्टम ड्यूटी लगा दो। ठीक है, बच्चा कह रहा है सर अगर मान लो कोई यूनिट प्राइस इंडिया में है ही नहीं, रूल नंबर सेवन में वैल्यू ही निकल के नहीं आ रही, फिर रूल नंबर एट के पास हो। रूल नंबर एट है कंप्यूटेड वैल्यू। कंप्यूटेड वैल्यू का मतलब क्या है? कॉस्ट और value of material use in processing of imported goods. मतलब जो तुमने मटेरियल की कॉस्ट है वो तुम्हें पता होगी ना, तो उस कॉस्ट में तुम प्रॉफिट और जनरल खर्चे ऐड कर रहे हो जो तुम्हारे हैं, और जो टेन टू की एडजस्टमेंट है, ट्रांसपोर्टेशन, हैंडलिंग, इंश्योरेंस, जितनी एडजस्टमेंट टेन टू की है वो ऐड कर लो और ये तुम अपनी वैल्यू निकाल लो। तो प्रैक्टिकल लाइफ में सर ऐसे वैल्यू निकालना बहुत कम केस में पॉसिबल होता है, बट गवर्नमेंट कहती है कि अगर तुम ये ड्रामेबाजी कर रहे हो कि मेरी वैल्यू यहां निकल के नहीं आ रही, तो गवर्नमेंट कहती है उसके लिए हमने ये रूल्स बनाए हैं। ठीक है, तो इस रूल में जो वैल्यू होगी इस बेस पे तुम्हारी वैल्यू निकल के आएगी कि जो तुम्हारी मटेरियल की कॉस्ट है उसमें अपना प्रॉफिट जोड़ो, जनरल खर्च जोड़ो, और जो टेन टू की जो एडजस्टमेंट होंगी ना वो जोड़ दो। एक बच्चा कहता है हेलो, नहीं सर नहीं, रूल एट भी नहीं हो रहा मेरा, तो मेरे को मटेरियल कॉस्ट ही नहीं पता, मेरे को प्रॉफिट ही नहीं पता, मेरे को खर्चे ही नहीं पता, मेरे को टेन टू नहीं पता, अब बताओ क्या करूं, तो मुझे फिर ड्यूटी देनी ही नहीं पड़ेगी। गवर्नमेंट कहती है फिर एक ऐसा रूल बना देंगे, रूल नंबर नाइन, रेजिडुअल मेथड। अगर वैल्यू तुमसे नहीं निकल पा रही ना, अब तुम छोड़ दो, अब वैल्यू हम निकालेंगे।
हमने तुम्हें, हमने तुम्हें कितने मौके दिए हैं? हमने तुझे बोला सेक्शन 14, तूने कहा नहीं निकल रही। हमने बोला रूल नंबर 4, तूने कहा है ही नहीं कोई सिमिलर आइडेंटिकल। हमने बोला 5, कहता सिमिलर नहीं है। हमने बोला 6, सॉरी हमने बोला 7, आपने बोला नहीं। हमने बोला 8, तूने कहा नहीं। तो भैया अगर तू हर केस में नहीं कह रहा है तो कह रहा है वैल्यू निकल ही नहीं सकती, फिर वैल्यू तेरी हम निकालेंगे। तो रूल नंबर 9 एक्चुअल में हम बोलते हैं, याद करो ऐसा रूल आपका मैंने आपको जीएसटी के अंदर भी कहा था, याद आ रहा है, रूल नंबर 31 था शायद, रूल नंबर 31 था बेस्ट जजमेंट असेसमेंट, कि अगर तुम्हारी वैल्यू तुम नहीं निकाल पा रहे ना, फिर डिपार्टमेंट तुम्हारी वैल्यू निकालेगा। बस ये बात ध्यान देना। देखो मैंने क्या लिखा है, value determined by department by using reasonable means. ऐसा नहीं है कि वो कुछ भी नहीं वैल्यू निकाल देगा, रीजनेबल मींस यूज करेगा, बट वैल्यू अब तुम्हारी डिपार्टमेंट निकालेगा। अब जो तुमने वैल्यू निकाली, क्योंकि तुम निकाल ही नहीं पा रहे, जो तुमने वैल्यू निकाली उसको अपने पास रखो, हम तुम्हारी सही वैल्यू अब निकालेंगे। तो ये आपके रूल नंबर 4 से लेके 9 तक है, ठीक है जी। तो अप्रोक्सीमेट हमारा इसमें 1.5 घंटा लग गया, ठीक है। बट मुझे इतना पता है कि इस 1.5 घंटे को एक बार अगर दोबारा से आप स्पीड फास्ट करके सुन लोगे ना सर, वैल्यूएशन पक्का हो जाएगा। अब अगर मैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन करवाता साथ साथ तो अप्रोक्सीमेट दो ढाई घंटे लग जाते हैं, इतना टाइम तो लग ही जाता, ठीक है। बट मैं चाह रहा हूँ कि एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे क्लास हो ना, उससे रिवीजन तो बढ़िया हो रही है, फिर प्रैक्टिकल क्वेश्चन के भी सेशन चालीस चालीस पचास पचास मिनट के होंगे, तो होगा क्या, ग्रिप में अच्छा रहेगा। और जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे ना, फिर दोबारा से ये रिवाइज करना पड़ेगा, तो कस्टम और मजबूत हो जाएगा, क्योंकि साथ के साथ कर लूंगा फिर दोबारा पता नहीं कब करने का मौका मिलेगा। तो एक रिविजन तो ये हो गई, एक रिवीजन अब आप वीडियो दोबारा देखोगे, सेकंड रिवीजन हो गई, तीसरी जब प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे फिर बोलूंगा याद करो रिवीजन क्लास नंबर 6 में हमने ये किया था, आप दोबारा से याद करोगे, एक बार दोबारा रिवीजन हो जाएगी। तो कस्टम की एक महीने में 3 बार रिवीजन हो गई, तो और क्या चाहते हो आप, ठीक है जी। तो अब जाके 3 मेन टॉपिक हमारे रिवाइज हो चुके हैं, बैगेज, ड्यूटी ड्रॉबैक, वैल्यूएशन, ये तीनों हमारे हो चुके हैं जी। अब बस हमें क्या करना है, अब जितने भी आपके छोटे मोटे मिसलिनियस टॉपिक्स हैं, छोटे मोटे बच्चे हैं, उसको मैं नेक्स्ट क्लास में पैकअप करा दूंगा। तो एग्जीक्यूटिव की एक तरह से लास्ट क्लास है, और देन फिर 2 क्लास और लगेंगी प्रोफेशनल की, फिर हमारा कस्टम खत्म हो जाएगा, ठीक है। बस मैं आपसे यही बोलूँगा, मैक्सिमम शेयर किया करो, हर बच्चे का पहुंचाया करो। मैं चाहता हूँ आप मुझे गिफ्ट दो, और यही गिफ्ट दो कि हमारा न्यू ईयर पर हमारे 1 लाख सब्सक्राइबर हो जाएं, हमारी फैमिली 1 लाख की हो जाए, ठीक है। अच्छा लगेगा कि मुझे नहीं कि जो हम हार्डवर्क कर रहे हैं पूरी फैमिली मिलके कर रही है। अब मुझे नहीं पता होंगे या नहीं होंगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। बट मैं लगा हुआ हूँ, हार्डवर्क पूरा कर रहा हूँ, तो भगवान करेगा तो कुछ ना कुछ रिजल्ट जरूर मिलेगा, बट ठीक है आपके ऊपर भी है, ठीक है। ओके जी, bye bye, tata, thank you so much, जय हिंद, God bless you, love you, take care, bye bye, love you. बस रिवीजन करते रहो सर, कोई पॉइंट समझ में नहीं आ रहा वीडियो दोबारा देखो, ऐसे डाउट मत पूछा करो, उससे आपका नुकसान होता है। सर मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं तो रिप्लाई कर दूंगा, बट अगर एक बार वीडियो दोबारा देखोगे मे बी वो पॉइंट क्लियर हो जाए, अगर नहीं हो रहा ना फिर मुझसे डाउट पूछ लेना, ठीक है। Bye bye, take care, God bless you.